हेलो आवरीवान बेलकम बाक टू मागनेट ब्रेंज मैरा हुल गोतम आपका अकाउंटेंसी एजुकेटर लेके आ चुका हूँ प्रीवियस येर कॉस्टन सॉदिशन इंपॉर्टेंट होते हैं बेफोर आपेरिंग इन दी एग्जामिनेशन फाइल एग्जामिनेशन आपको पीवाइक्यू जरूर लगाने हैं अल्रेडी मैं आपको तीन सैंपल पेपर प्रॉबाइड कर चुका हूँ जो कि ऑफिशली सीवियस ने आपके लिए रिलीज किये थे राइट अब मैं स्टार्ट कर चुका हूँ प्रीवियस येर कॉस्टन पेपर की रिकॉर्डिंग सॉ प स्टेथि अभी भी भी रही हैंश कि आपके की सब्सेशन कर चुका हुआ सैंगर ऑनियुसु कि पर च कैरी है के रिकॉर्टक सेटीन इस supplementsy सब्सक्राइब कर देखने को मिलने वाली है आचुका है मेरा पहला कर्षिन लिखा हुगा है राम और मोहन वर पार्टनर्स विट फिक्स कैपितल्स फ्री लैक्स इन तुलैक्स रिस्पेटिवली एस पर दियर पार्टनर्स इब्रीड इंटर्स न capital was allowed at the rate 10% per annum net profit for the year ended 31st March 22 was 30 30,000 the amount of interest on capital was credited to each partner's current account for the year ended 31st March 2022 was 3 lakh sir 10% 30,000 or 2 lakh 10% 20,000 is there any option हाजिसर ए लगा दीजिए बस कर दिया कवाड़ा अरे भाईया इन एड़िकेशियो प्रॉफिट है प्रॉफिट इन एड़िकेट है टू पे दी interest on capital interest on capital हो रहा है सर्फ 50,000 और profit आपके पास कितना है 30,000 तो in this scenario this interest on capital को बना लो ratios में तो कितना आ रहा है 30,000 and 20,000 तो paywall ratio क्या आ गया है 3 raise to 2 जो profit बसता है इन एड़िकेशिय में उसको हम paywall ratio में divide कर देते हैं तो 30,000 का 3 by 5 18,000 30,000 का 2 by 5 12,000 interest on capital की नाम पे 18,000 और 12,000 दोनों को मिल जाएगा that is option number C is correct one done question को द्यां से पढ़ना रहेगा यहां नहीं पढ़ा होता तो आप obviously first answer mark करके आंगी बढ़ जाते हैं तो answer is C moving towards next question that is internal choice of question number one only Anu, Bindu and Sia were partners in a firm sharing profits and losses in the ratio of 2 to 1 Sia was guaranteed that her share of profit will not be less than 50,000 The firm's profit for the year ended 31st March and 2 was 2 lakh तो 2 lakh रुपे का profit हुगा और guarantee मिली थी Sia को कि उनका profit 50,000 से कम नहीं होगा तो देखते हैं कि Sia को Sia को 50,000 रुपे का profit मिला क्या तो total share of profit total profit of the firm is 2 lakh इसमें Sia का ratio हम करेंगे तो Sia को मिला 40,000 and Sia was guaranteed for 50,000 तो deficiency कितनी हो गई अब? Deficiency कितनी हो गई sir? 50,000 minus 40,000, 10,000 की इस deficiency को कौन बेर करेगा? Anu और Bindu किस ratio में? In their profit selling ratio that is 2 to 1, that is 1 to 1 1 by 1 में कर लेंगे तो 5,000 जो है वो Anu और 5,000 जो है वो Bindu पूचा क्या है? The amount of deficiency to be bond by Anu was 5,000 option देखरा लगा दीजी कहीं पे Yes, it's 5,000 Done Next question That is question number 2 Rohit and Mohit By partners sharing profits and losses in the ratio of 2 to 1 Their capital account says on 31st March 21 Had a credit balance of rupees 1,09,000 and 66,000 respectively Achha, एक की इसको है They admitted Sahil as a new partner on 1st April 21 For one-fifth share in profits Sahil brings, Sahil brought 25,000 as a share of goodwill premium He agreed to contribute capital in new profit-saving ratio The amount of capital brought by Sahil was कितना लाएगा साहिल, सर? कितना लाएगा साहिल? कोई दिक्कत नहीं है पुराने partner की capital टोटल कर लो 1,09,000 प्लस 66,000 प्लस 25,000 करना है की नहीं करना है? कर दीजिये, सर कर दीजिये, क्यूंकि दिस premium of goodwill कहाँ पर जाएगा? पार्टरनर्स के capital account में credit होने वाला है तो मतलब उनका capital भी बढ़ जाएगा ठीक? तो कीजिये, तीनों को प्लस कितना हो जाएगा? तीनों को प्लस करने पसर इस गोई टो जीरो, जीरो, जीरो 5 प्लस 6 इस 11 प्लस 9 इस 20 का 0, 2 कैरी 4 4 प्लस 6 10 तो 10 का 0 1 कैरी हुआ and here is 1 तो 2 लाग रुपीज जो है 2 लाग रुपीज जो है exactly यह किस-किस की capital हो गई after all adjustments रोहित और मोहित की रोहित और मोहित कंबाइन capital is 2 लाग for कितने सेर्स के लिए सर यह है सर 1 minus 1 by 5 मतलब 4 by 5 के लिए capital is 2 लाग तो फर्म का capital कितना हो जाएगा सर 2 लाग into 5 by 4 that is 5 times गया 2 लाग 50 थाउसन अब 2 लाग 50 थाउसन का 1 by 5 लेके आएगा that is 50,000 rupees साहिल विल ब्रेंग for his share of capital please check the answer आया समझें बेटा clear है हमने यह बैच्छी है क्या यह adjustment of partner's capital on the basis of existing partner's capital उसके basis पे हमने adjustment किया right next question कि तरब मूब करूँगा that is question number 3 Radhe Limited forfeited 500 shares of 10 each fully called up for non-payment of final call of rupees 3 per share 300 of these shares were reissued at 8 per share is fully paid up the amount credited to capital reserve account was please try to understand how much they have called up 10 rupees how much not received 3 rupees that means 7 rupees per share received the amount which is received is known as share for feature toh per share for feature is कितना है sir per share for feature is 7 rupees now how much you have provided discount at the time of ratio sir 8 per share fully paid up 10 ka share 8 rupee में fully paid up किया तो 2 rupee का क्या होगा आपका discount on reissue ठीक तो 7 rupee का for feature था 2 rupee का discount दे दिया तो capitalism में कितना जाएगा per share 5 and number of shares that is reissued 300 तो 300 से multiply कर लिजी तो हो जाएगा sir 1500 is to be transferred to capital reserve at the time of reissue of forfeited shares is that clear चालिए चालिए next question है इसका internal choice a company forfeited 1000 shares of 10 each 7 called up for non-payment of first call of 2 per share called up share not paid 2 paid up 5 all these shares were reissued at 5 per share 7 paid up 5 per share 7 paid up discount 2 rupees discount 2 rupees 4 feature 5 rupees the amount transferred to capital reserve account was तो बात समझी है try to understand 5 rupees का 4 feature है 2 rupee का discount है per share का 4 feature that has to be transferred to capital reserve number of shares number of shares number of shares multiply करकले 1000 so it is going to be 3000 only is there any option yes sir 3000 done next question की तरब चलेंगे that is question number 4 Suchi and Ruchi were partners in a firm sharing profits and losses equally throughout the year Ruchi withdraw 12,000 in middle of each month Ruchi withdraw 12,000 in the middle of each month interest on drawings is to be charged 6% per annum as per partnership agreement the average period for calculation of interest on drawings will be okay average period they were asking okay no issue what is the formula of average period time left after first drawing the first drawings we must have done on 15th of April to 11.5 months left plus last drawing must be done on 15th of March that is 0.5 months is left divided by 2 that is 12 by 2 याने की 6 months 6 months is the average period calculation नही भी करता तो सौटकट भी मालूम था कि मिट अब दा मन्त अगर करते है इच मन्त में तो 6 months आता average period चालिया now we have done with this question now moving towards next question that is question number 5 on the reconstitution of firm the value of furniture increases from increased from 7 lakhs to 8 lakhs a stock reduced to 4 lakh from 4 lakh 20,000 gain or loss on revaluation will be 7 to 8 हुआ 1 lakh का इहां पे आपका revaluation credit हुआ 420 से 4 हुआ तो 20,000 इहां पे आपका revaluation debit हुआ credit minus debit तो we are having credit balance that is profit on revaluation how much how much 80,000 that is option A done easiest question easiest question next question number 6 total assets of a partner safe firm which was dissolved were 30 lakhs and its total liabilities were 6 lakhs that means 24 lakhs must be for a partner's capital account and resistance surplus assets were realized at 80% and liabilities were settled at 5% less if dissolution expenses were 30,000 the profit or loss on dissolution was very simple very simple see see assets were realized at 80% assets were realized at 80% so please that's our revaluation sorry it is going to be it is going to be 30 lakhs for example it's a realization account then 30 lakhs must be going to here as transferred from as transferred from balance sheet and 6 lakhs must be there when we have realized assets so what we have returned 30 lakhs 80% 24 lakh rupees by bank we must be writing this side now we must pay the liabilities at 5% 6 lakh of 5% that is 6 into 5 is 30,000 30,000 so we have paid 5 lakh 70,000 right now desolation expenses were 30,000 add 30,000 here also then calculate it is going to be 36 lakhs and it is going to be 30 lakhs that means there is a loss of 6 lakh rupees loss on desolation loss on realization is 6 lakh rupees please check the answer it's 6 lakh rupees it is just I have made a realization account next question is question number 7 offer of securities or invitation to subscribe securities to a select group of persons by a company other than by way of public offer is known as private placement of shares easiest one next question question number 8 partners if firm has 4 partners how many additional partners can be admitted into the business as per the provisions of companies at 2013 as per provisions of companies at 2013 there may be maximum number of partners in a partnership firm 50 they are having already 4 that means how many additional partners may be there 46 right 50 already right internal choice of this question Amit and Sumit were partners in a firm with fixed capitals of 6 lakhs 4 lakhs respectively Kavi was admitted as a new partner for 1 5th share in the profit of the firm Kavi bought 40 000 as share of goodwill premium and 3 lakhs capital amount of goodwill premium credited to Sumit will be okay that means their their old PSR is not given that means they must be sharing their profits in equally they must be sharing profits equally and and 40 thousand must be divided equally it is 20 thousand 20 thousand easiest one abh yeh madh bolna sir ki PY to sir bhot easy try to understand next question question number nine Gopal Krishna and Govind were partners sharing profits and losses in the ratio of 5 4 3 Krishna retired on 1st April 22 Gopal and Govind purchased his share of profit by giving him 1 20 thousand and 80 thousand 80 thousand was paid by Gopal 40 thousand paid by Govind gaining ratio hmm hmm aap ne kya pay kiya goodwill kis ratio pia gaining ratio may 80 8 raised to 4 that is simple 2 raised to 1 2 1 easy question moving towards next question that is question number 10 at at the time of 4 feature of shares share capital account is debited with called up amount called up amount usi ko reverse karte na kya hi puch raha pia next question elite limited issued 20,000 9% debentures of 100 each at a discount of 10% redeemable at a premium rate of premium is not given on issue of these debentures loss on issue of debentures account was debited with 4 lakh rupees the premium on redemption of debentures is kitna ho jayega bhaiya loss on issue of debentures account was debited with 4 lakh rupees ab kya karen sir ab dhkho discount ko bhi loss mein ڈala ho kya to phele discount calculate kero discount kitna ho jayega sir ye ho 20 lakhs ka 10 percent 2 lakhs to what is going to be your answer 2 lakh rupees total loss is 4 lakh rupees is minus kya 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 dhkha discount that is 2 lakh rupees kya 20 lakhs kya debentures hai us ka 10 percent calculate kya to remaining must be for loss on issue of debentures that is for your premium on redemption of debentures right chali next question question number 12 net asset minus capital reserve net asset minus capital reserve purchase consideration purchase consideration kya se question hai ye question hai sir aapka issue of shares for consideration other than cash or debentures se bho sakta hai right chali next question hai is ka b that is internal choice when a company issues shares at a premium the company can collect security premium along with the following unki ich cha application pe mangli allotment pe mangli call money pe mangli any of the above koi samushya ne kabhi bhi manga sakte ho aapki ich cha question number 13 on admission of a new partner the old partners share the gain or loss on revaluation of assets and reassessment of liabilities in which of the following ratio admission revaluation old partners old PSR old profit sharing ratio me karte hai right what are easy questions 13b Asa and Nisha were partners in a form sharing profits and losses in the ratio of 30 to 1 Charu was admitted as new partner for one fourth share in profits of the form which she acquired equally from Asa and Nisha the new profit selling ratio of Asa Nisha and Charu अभी calculate karna pa right Charu language पढ़ो kisar one one four sent the profit to the form which she acquired equally from Asa and Nisha so one by four ka one by two that is one by eight from Asa and one by eight from Nisha six minus one that is five by eight eight to one one by eight to have a equal two by eight new profit selling ratio would be five is to one raise to two five one two C answer right next question we will be moving towards that is question number 14 no no next question that is question number 14 oh read the hypothetical situation and answer question number 14 and 15 on its basis Rudra Dev and Siv were partners from selling profits in the ratio of 532 their fixed capitals were six six lakh four lakh two lakh respectively besides this capital Siv had given a loan of 75 thousand to the firm their capital partnership lead provide for the following IOC 9% per annum dina salary IOC interest on partners drawing 12% salary to Rudra 30 thousand per month and Dev 40 thousand per quarter interest on Siv loan at 9% per annum during the year Rudra bidra 50 thousand at the end of each quarter they bidra 50 thousand in the beginning of each half year and Siv withdraw 70 thousand at the end of each half year the profit of the firm for the year 31st March 22 before allowing interest on Siv's loan was 7,6,750 before loan before allowing interest on Siv's loan first let's have a question what they are asking how much amount of net profit will be transferred to profit and loss appropriation account simple easy before 7,0,6,7,5,0 7,0,6,7,5,0 before loan and the figure of loan is 75,000 75,000 75,000 पे कितना लाओ करना है 9% ठीक तो 75,000 into 9% easy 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 9 into 0 is 0 9 into 5 is 45 5 4 carry 9 into 7 is 63 63 plus 4 67 that is 67,5,0 तो after allowing interest on partner's loan the profit is 7,0,000 तो 7,0,000 must be transferred to profit and loss appropriation ठीक मैं क्या बोला आपको कि ये इतनी सारे information confuse कर देता हमारा सीधा calculation आगया जरुवत नही थी तो 7,0,000 must be answered yes now moving towards question number 15 what will be the amount will the amount of interest on drawings of the partners partners का interest on drawings we need to calculate okay no issue how much drawings they are having Ruddha withdraw 50,000 at the end of each quarter they withdraw 50,000 in the beginning of each half year Sip withdraw 70,000 at the end of each half year okay the profit of the firm ठीक है पहले यह करके निकालते है Ruddha 50,000 end of each quarter 50,000 end of each quarter 50,000 into 4 total drawings into rate of interest on drawings is rate of interest on drawing is 12% interest on partners drawing is 12% per annum so we are having 12% and now average period important he is withdrawing amount at the beginning of quarter or end of quarter just let's confirm end of each quarter end of quarter means sir first drawing on 30th June that is 9 plus 0 divided by 2 4.5 tick now this is first one now we'll calculate for the dev rudra dev and dev withdraw 50,000 in the beginning of each half year beginning of each half year 50,000 two half years 12 by 100 each half year but the first drawing must be on 1st April period left after first drawing is April that is 12 months last drawing must be on 1st Jan 3 months sorry yearly half yearly half yearly to second drawing must be on 1st of October 6 months left from there 12 plus 6 is 18 divided by 2 that is 9 by 12 last one we have completed for Dev and save withdraw 70,000 at the end of each half year 70,000 into 2 12 by 100 into end of each half year first drawing was on 30th September toh 6 months here left and there is 0 toh 3 by 12 easy now it is going to be 2 lakhs 2 lakh 2 lakhs 2 lakhs 12 percent 24,000 2 thousand 8 9,000 I I have I have just calculated you can calculate 9,000 sorry options 9,000 so I toh isi peh laga doh deh rudra ka 9 ae ko yor option 9 nahi hai leken second kar leeta ho ab ye ho jae ga 1 lakh how much it is going to be a 1 lakh of 1 lakh into 12 percent 12,000 12,000 ka 9 by 12 is 9,000 easy one easy one for me and next 70 into now it's complicated leken jab mera doh match kar gaya toh may seedha laga doh my calculus is complicated no issue 17 into is 140,000 of 140,000 ka you need to calculate 12 by 100 toh it is going to be hmm sir calculation kar lena it is must be 4200 only teak mera option yahi match kar raha hai doh match kar gaya ta done chalo question number 16 now question number 16 assessment reason questions under the fluctuating capital method the balance in the capital account fluctuates from time to time bilkul sahi under fluctuating capital method all the adjustments such as share of profit loss interest on capital drawings interest on drawing etc are recorded directly in the capital accounts of the partner mujhe lag raha hai bhaiya dono baat hai bilkul sahi hai and reason is the correct explanation of assertion clear baat ji bilkul easy one moving towards next question that is question number 17 abh hume ye three mark ka question a jata hai is solve karin ge chalo bhaiya karta ho mein is three market questions ko aram ke saath karin ke it minan ke saath karin ke ko jaldi nahi humare paas sarji kar lenge aram se one mark complete kar li hai likha hua question mein ki Sinko limited purchase assets of the book value of rupees 1,98,000 from discount limited was agreed that the purchase consideration be paid by issuing 10% debentures of 100 each now record the necessary general entries in the books of Sinko limited assuming that debentures have been issued at a 10% discount at a premium of 10% to is me mujhe donohi case mein number of debentures to be issued to is ka formula hota hai amount to be paid divided by issue price issue price ke ho jai first case mein 100 minus 10 that is 90 agar mein divide karunga 198 ko 90 se it will come it will come 2200 to 2200 debentures I need to issue in first case in second case the amount to be paid is 198,000 issue price will be 100 plus 10 that is 110 agar mein 198 ko divide karunga 110 se it will come 1800 debentures jie mera basic calculation ho gya ab mujhe banane hai general entries general entries ke liye kya karna pa deka format draw karna pa deka sir general ka format draw kar lije yera sir general ka format that is date particulars laser folio debit amount and credit amount ke saath humara format complete ho jata a ap kya karna sir up par legan general off kis general of company ka naam kya hai sinko limited entries pass karna sir up general of sinko limited right pahle entry hogi business purchase karna ki assets purchase karna ki not business to assets account debit to dixon limited assets account debit to dixon limited account assets purchased assets purchased right now amounting to 198000 198000 right guys next alopo karna first case me first case me kithne issue karna ventures ko 10% discount number of deventures I have already calculated to 2200 deventures I need to issue to entry pass kya hogi sir entry ho jae dixon limited account debit discount on issue of deventures account debit discount on issue of deventure account debit to kithne percent deventures sir ji 10% deventures 10% deventures account kithne say set 2200 into 10 2200 into 10 chal idha kithna jayega ye jayega set 2200 ye ho jayega 2200 to balance figure anna chahiye 198000 deventures issued deventure issued thik kya next second case me entry kya hogi entry second case me thode si change jayegi avaayga dixon limited account debit to 10% deventures account to securities premium account number of deventures to be issued is 1800 into 100 number of deventures to be issued 1800 and premium is 10 or yahaan to mere paas 1,98 ka payment karna mujhi to yahaan pe kitna aega ye 1,80 thousand or ye aega 18,000 phir se tally ker chahe gah narration kya banega deventures issued this is how we have completed this question please have a screenshot this screenshot capture kije jaldi se now I'm moving towards next question next question is a internal choice of this question only a jayye question number 17 ka b on 1st April 21 by limited invited applications for issuing 10,000 9% deventures of 100 each at a discount of 6% the entire amount was payable with application 1 minute 100 ka hai thudha lihkte jata hoon or 6 rupees ka discount hai to 94 rupees basically mujhe required honge here here discount hai face value issue price next with application application for 12,000 9% deventures were received 9% deventures were allotted on prorata basis oh lekin koi dikket nahi is me prorata me kyun dikket nahi sir is me prorata me kyun ki sara paisa ek saath ana hai toh joe bhi access application money a k all the applications applicants access money received with application was refunded on 31st March 22 ach 31st March 22 go company decided to write off dissolution discount on issue of deventures okay according to provisions in its securities premium reserve account pass necessary general entries for the above transaction in the books of the company still application receive allot and write off and write off and write off we require a format of general entry first general entry format it is within 30 seconds you to you have to practice a lot or come time you have format okay so kis general of by limited general of by limited entry date given our past date of first entry key first april 21 that is bank account debit bank account debit kitne applications received of year amount calculate carna padega amount calculate carna padega kitna kitna 94 94 pahle to 30 adjectives carry forward karlo of 94 into 2 188 188 188 aega 8 or 18 ho jaega carry 94 into 18 to 104 plus 8 ye ho jaega sir 112 112 112 112 basically 11 lakh 28 thousand you have received tick aap karlo inga allotment entry kya bane ghi deventure application and allotment account debit 2 kitna percent sorry discount bhi discount debit karna padega 9% discount bhi debit karna padega discount on issue of deventure account debit to 9% deventure account to bank ye karna padega mujhe refund ab baat s'majna pita dhyhan se s'abse pere day ha pere kitna jayega sir ten thousand dhi hai aap ke paas or yye face value yaha pere jayegi sir access application where receipt for two thousand adventures or a pere 94 aya ta yye paise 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 chal jayega discount kitna jayega sir ten thousand into six discount jayega or yaha kitna jayega sir yye to already eleven lakh twenty eight thousand ka figure a discount me a debit kard dheng sixty thousand rupees either up kard dheng ten lakh rupees ya to balance figure bank mulli do ya calculate bhi karlo calculate kard kard leite sir to easy raha zero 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 94 into two is 188 188 thousand to dheng eleven lakh eighty eight hoonan chahiye sir kutsu kard ho rhi nai say to a eleven how 188 ho jayega na 68 milag 88 ho jayga nai bhi bloko sa bilko sa chalo narration collect okay deventious allotted right abdekhna 31st march 22 koka karna me write off karna kis ko write off karna discount on issue of adventures ko question me hint given thi ki in ke paas already ten thousand ka securities premium hai to entry ki banegi first kahan se him write off karna ho ta hai securities premium account debit statement of profit and loss account debit statement of profit and loss account debit to to discount on issue of deventious right discount or return off in the year in which deventious were allotted to premium kitnye sa da a paas ten thousand kata remaining fifty thousand kahan per debit karengi statement of profit and loss account total kitna write off karna hai sixty thousand ye question bhi a complete ho ta hai dekho tini tini general entries pooch rai hai not so easy not so tough ho gya screen sort capture karo jali se karlay skin sort capture chalo kar liya toh badhte hai next question ki tara question number eighteen ana chahi sara bhaf hamarai pas ye raha question number eighteen Mohan Sohan and Suresh were partners in a firm sharing profits in the ratio of two to one Suresh was guaranteed a profit of rupees seventy thousand any deficiency on account of guarantee to Suresh was to be won by Mohan and Sohan in the ratio of three to two amounted to two lakh rupees prepare a profit and loss appropriation account for the firm for the year and thirty first month twenty two chala sable kisko guarantee me liya surays kisko guarantee me liya surays toh sab se pehle nikalo surays share of profit surays ko normally profit kitna mil raha hai said two lakh ka one by five forty thousand guaranteed amount was seventy thousand this deficiency is to be born between Mohan and Sohan in the ratio of three to two to three to two 18,000 and 12,000 year that's it profit and loss appropriation you to is me karna tha you jab me calculate kar li ab mujhe karna appropriation banana hai a job appropriation bna dita ho format bna ke ye raha a profit and loss appropriation ka format right a sa kuch hota na a sa kuch hota na bita appropriation ka format mujhe mujhe nai ma a sa hota kya chalo ye vanga profit and loss appropriation chali kya lukhunga upar profit and loss appropriation account particular amount particular amount profit kitna given question mein by profit and loss account 2 lakh rupiah profit carry forward karni kari bolata tick two partners capital account two partners capital account abdekho 2 lakh rupiah two to one about night two to one amount night chalo bardo to kitna aega partners kane mohan sohan sores to mohan sohan and sores kitna aega two two one want aega sir eighty thousand in kode do eighty thousand in kode do or forty thousand kode do lékin in kitna milna chahiye plus thirty kardo kyun kito guarantee mili di to in ka ho jaega seventy thousand in nne kya wola ta guarantee dhi to in kito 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 per deficit severe karne pade eighty thousand in koto thousand to eighty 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 sixty two in kong mil jayega eighty minus twelve to sixty eight in kong jayega ho gya dancer up kya karna kuch nahi karna total kardo do la krupa do la k yaya question complete screen shot capture kru jaldi se time in the question solve karni chalye bade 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 next question pade sir eighteen ka a is done moving towards eighteen ka b eighteen ka b kya bolta a and b were partners in a firm sharing profits equally their capitals were 120 80 thousand the annual rate of interest is 20 percent profits of the firm for the last three years were 34 thousand 38 thousand 30 thousand they admitted c as new partner on c admission the goodwill of the firm was valued at two years purchase of the super profit calculate the value of goodwill of the firm on c admission good a job super profit goodwill ka formula kya hota super profit into number of years of purchase the number of year of purchase is already given the question that is twice one of a party by super profit the what is super profit sir super profit is equals to average profit minus normal profit to average profit on calculate curling a job average profit is equals to 34 thousand three years ke basis per night 38 thousand plus 30 thousand divided by three kitna hojaega sir ninety one like two thousand one like two thousand divided by three one like two thousand divided by three to three se gaya karlon na sa itni man hith kya kya rahu sixty sa yana ninety hojaega aur yye hojaega twelve to one like two thousand divided by three three se gaya yye three times three se kithin times gaya three times gaya ab bach kya one ho gaya 12 12 gaya 3 se four times 34 thousand johi mera a gaya average profit average profit is 34 thousand now i need to calculate the normal profit to how we need to calculate average profit normal profit normal profit is equal to capital employed into normal rate of return upon hundred ab bolo kya sir normal rate of return is not given in the question or hint to the here he agar a paces go fd may be lag out it to interest twenty percent earn kar let that is normal rate of return in the market twenty percent capital employed kya hothi sir ha capital employees can be assessed here by using the liability approach that is capital plus resistance surplus to hama repast sir capital so capital employed would be dono ki capital plus one like twenty thousand plus eighty thousand bachy to kitni ho gai two lakhs rupees ab two lakh ka twenty percent nikaal do kuch galva lag rhi bhai ya oh kuch to galva hai haji ye ho gaya sir normal profit forty thousand kuch to galva sir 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 a kamara profit thirty four kamana chahiye market kisab se forty to aap ka super profit to kuch hai nahi minus six thousand a rai minus six thousand a rai to likh do sorry you do not have any you do not have have any value of goodwill khoda pahad nikli chohiya bilkul nahi darna ki nahi sir a sa ho nis akta goodwill ki value nahi nahi na calculate to do be confident on your concepts chhod do answer kya rai joh answer rai wohi sahi sir kya bol rau ma pherse a chha question dha clean mold kard diya ab lekan a sa nahi ki tum a sa question dhe ke man me calculate kard lo kisar deko twenty percent forty ho raha average profit us ke niche tha to no no value of goodwill aapko working note to karke dikhana padega abh likh sakti ho tum there is no value of goodwill there is a negative super profit negative super profit goodwill ki value nahi hai jali screenshot capture karlijay please capture the screenshot jali screenshot capture karlijay chali done chalo next question katar move karte bada question bada question ta 19 bibha sudha and arsees were partners in a firm sharing profits in the ratio of 2-3-1 sudha retired and the balance in her capital account after making necessary adjustments on account of reserves revaluation of assets and reassessment of liabilities was 85,000 madha sab kuch kar liya lekin goodwill ka naam nahi aya bibha and arsees agreed to pay sudha 1,15,000 in full settlement क्यों दे रहे रहे क्यों दे रहे रहे अच्छे लोग है दया आगई नई सर 1,15,000 में settlement कर दिया देना था 85,000 difference difference of these two is goodwill किस का पैसा दिया ये ये दिया goodwill का पैसा क्योंकि देखो उपर कही नहीं लखा था कि goodwill का adjustment हो चुका है इसलिए हम क्या कर सकते difference जो है सुधा को 30,000 अब 30,000 जो continuing partner किस ratio में share करेंगे तो उनके old PSR क्योंकि ना ना sacrificing ratio given तो gaining ratio क्या होगा टूरिस टूरिस होगा इसा हम assume करें कि कुछ नहीं लिखा है तो 30,000 को entry पास हो कि सर विभास capital account debit goodwill की पूछ रहे है entry ना for goodwill of on सुधा से टार्मेंट विभा के बाद कौन है continue 80 80 capital account debit right to किसको करेंगे credit सुधा to सुधास capital account कितने से set 20 10 और ये हो जाएंगी 30,000 प्लीज capture the screen ये working note हो गया ये आपकी general entry हो गई इतने से के 3 नमर मिल जाएंगे इतने से के 3 नमर मिल जाएंगे 3 mark question है हाज कर लिये screens not capture shall I continue to the next question चालिये चालिये question number 20 आना चाहिए अमर screen पर इसको तो टाके इसको तो टाके यॉड़ाह आपके जाएंगे जाएंगे वी डौन नो का फोर्मूला टाणि रिशो का ठीक है तो वी रूजिघी फोर्मूला वी गरिशो गाईगा तो क्या कर लें हम नियू मैंनने वी एक पोल्ड तो इसका कवर मुला होता जली से बोलो नियू मैंने सब्सक्राइब नेम क्या मीता गीता मोहित मीता गीता लास्ट वन इस मोहित मीता गीता और मोहित अब इनका नया रेशो क्या जली से बोलो नया है 221 नया है 221 2y5 2y5 1y5 ओल्ड क्या है इनके माइनस कर दो ओल्ड इसमें से 532 5 by 10 3 by 10 2 by 10 LCM आगया 10 यह हो गया 4 यह हो गया 5 LCM आगया 10 यह हो गया 4 यह हो गया 3 इसे हो गया 5 into 2 to 10 2 तो हो गया तो हो गया पर कितना 4 उपर गड़वड कर दी न मैंने उपर 2 का 2 आएगा न यहां पर गड़वड कर दी थी मैंने चलो अब यह गड़वड मैंने पकड़ी कैसे यह भी इंपोर्टेंट है यहां पर गड़वड कि यहीं कहीं किसे गड़वड पकड़ लिया अपने क्योंकि गेंग सेक्रिफाइजिंग मिला के कितना हो न चाहिए बरावर हो न चाहिए दोनों हो ठीक है को गड़वड नहीं जाएगा चलो तो 10 हो गया यह 2 हो जाएगा और यह भी टू हो जाएगा ना इसने कोई गेन किया ना इसने कोई sacrifice किया चलो तो इस भाई साब को तो sorry बोल दो कि आपने कुछ भी नहीं किया आपने क्या किया इनका आ रहा है सर माइनस यहां भी कुछ गढ़वर लग रही मुझे अभी भी still some mistake is there नहीं नहीं कोई mistake नहीं है अभी एक बार करने दो 2-5 is 3 2-3 एक मैंट कोई ratio गढ़वड है क्या 5-10 का LCM में सही है 5-3-2-2-2-1 कुस तो गढ़वड है इननना कोई sacrifice कि न गेन किया एक सकिंद लेट्स कम्प्लीट लेट्स कम्प्लीट पहले complete करो 2-5 ये तो 10 वन टाइम में जाएगा न तो 5 से होगा 5 हो जाएगा ये कदरे टाइम जाएगा 2 टाइम टू टू इंट टू इस 4 सही था ना भाई 4 वस करेक्ट अब कितना आएगा सर ये आएगा माइनस 1 वाय 10 और ये आएगा 1 वाय 10 इनने किया सेक्रिफाइज इनने किया गेन इनने किया सेक्रिफाइज इनने किया गेन एंट्री का हो जाएगी गेने पार्टनर्स कापिटल अकांट डाइब टू सेक्रिफाइजिंग इन देहर गेनिंग सेक्रिफाइजिंग रेशो आजाओ बना लो अब आप जनरल का फॉर्माट यह होगा जनरल का फॉर्माट मस्ट भी कंप्रेटेटें 20 सेकंड अब आप वो लोग असा टाइम कम करते जा रहे हो हां तो मेरी एफिसेंसी बढ़ते जा रही आप भी जैसे प्रैक्टिस करो के तो आपकी एफिसेंसी बढ़ जाते जाएगी आप एक मिड्सटर इसेकंड पहले एंट्रीं पास कर दो गेनिंग पार्टनर सकापिटल अकाउंट है में टू सक्रिफाइश इंग विटरस्ट अपियलकॉआइश न कित्स capital account debit, Gita's capital account debit to Mita's capital account, कितने से, the value of goodwill of the firm, 140 का 1 वाय 10, तो 14,000 and 14,000, लिख देना, adjustment for goodwill, क्या लिख दोगे, adjustment for goodwill, right, अब आएगा second, अब आएगा second, जल्ली से, चलो, तो second में क्या करना है आपको, revaluation का profit, बांट देना है, 120 है, in their old PSR, old PSR बांट देते हैं, 120 को, तो, entry क्या होगी, revaluation, revaluation, account debit to partner को ने, Mita, Gita, Mohit, and Mohit, obviously in their capital accounts, tick, in their capital accounts only, हाजी, कितना है, 120,000 into 5 by 10, 120,000 into 3 by 10, 120,000 into 2 by 10, revaluation, profit, distributed, revaluation, profit, distributed, right, तो यह आएगा सा 60,000, यह आएगा 36,000, और यह आएगा 24,000, बाटा, यह calculation speed भी आपको इसी लेवल की चाहिए, स्क्रीन साट काप्चर कर लिजिए, प्लीस, कैप्चर दी स्क्रीन साट, हाँ, I was talking about the calculation speed, calculation speed भी आपको इसी लेवल पर लेके आना पड़ेगा, ठीक, लाना पड़ेगा भी यह, बिल्कुल आना पड़ेगा, कोई इसमस्मस्चा है, दो बाते नहीं है, करें, मूब करें, next question पर, चाहिए, क्योंकि कई बार, paper easy होता है, लेकिन, time बहुत लग जाता है, बनते हुए paper नहीं कर पाए हम, now, question number 21, और यह four mark question है, sorry, it seems to be easy one, लेकिन इसको tough कैसे बनाते हैं, इस question को पढ़के समझ जाओ, notes to accounts मोना है, हमें presentation देना है, capital मै, that is extract of balance sheet बनाना है, tough कहां पर किया नहीं, यह calls and area डरके tough कर दिया, बैसे easy है, sir, format तो या देना, question बाद में पढ़ू, format बना दूँ पहले क्या, चलो, question पढ़ लेते हैं, sir, इतना जादा excited नहीं होते, Sashwati Limited has an authorized capital of 10 lakhs, rupees 10 lakhs, divided into equity shares of 10 each, subscribed and fully paid up shares, capital of the company was rupees 4 lakh, to meet its new financial requirement, the company issued 20,000 equity shares of 10 each, which were payable as follows, 3 on application, 3 on allotment, 2 on, first call, 2 on second call, second and final call, ये लिखना पढ़े क्योंकि गड़वड करेंगे कुस्तो भी, ये कुस्तो भी गड़वड करेंगे, लिखलो आप, ये थी application, फिर क्या है 3 allotment, फिर क्या है 2 on first call, and 2 on second and final call, ठीक, the issue was fully subscribed, the allotment money was payable on 1st May 21, first call, money on 1st August 21, final call on 1st October 21, एक में, dates भी important होगा, ये अब एक सुम, 1000 shares were allotted, did not pay the allotment and call money, allotment भी नहीं दिया, और call money भी नहीं दिया, call money single नहीं लिखा, मान लेते हैं, दोनों नहीं दिया होगा, ठीक है, तो 1000 shares पे कितने रुपे नहीं आए, सर 3 plus 2, 5 plus 1, 7, कितने नहीं आए, 7000 rupees नहीं आए, सर, ठीक है, did not pay the allotment call money, why on, why an allotty of 600 shares, did not pay the 2 calls, 600 shares पे नहीं आए, 2 calls, 4 रुपे, 2,400 rupees not received here, Z, 400 shares were allotted, did not pay the final call, 400 पे final call of 2 were not received, 800, ठीक है, परज़न दिए नहीं आए, of the company, as far as a deal 3, part 1, of companies act, 23, 2013, also prepare notes to account, for the same, ठीक, ये call scenario हो गया, मैं निकाल दिया, clear बात जी, चल, बना लेते है, अब बना लो format, अब बना लीजिये format, ये हो गए आपका format में, balance sheet, extract of balance sheet, और क्या बनाओगे इसमे, note number बना लो, amount बना लो, that's it, और यहाँ बना लो, आप notes to account, और इसमें ज्यादा कुछ नहीं बना ना, अब बनाभो, particulars amount and particulars amount, only we need to prepare, चल, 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 extract of balance sheet, extract of balance sheet, in the books of, Sarasrati Limited, सैस्वति लिम्टेट, पर्टिकुलर्स, note number and amount, ठीक, note number, one, share, capital, सबसे पहले क्या होता है, आपके पास, Roman heading में, equity and liabilities, heading number one होती, आपके पास, share holders, fund, heading number a होती, आपके पास, share capital, ठीक है, I think, यहां तक तो कोई issue नहीं होगा, आपको, format ही है, balance sheet का, और यह बना दिया मैंने, note number one, अब note में भी, सबसे पहले क्या होता है, हमारे पास, authorized share capital, क्या होती, इसके पास, sir, हमारे पास, authorized, share capital, तो authorized के बारे में, question में क्या लिखा होगा है, 10 lakh, rupees 10 lakh, divide कर लो 10 से, तो 1 lakh, 1 lakh हो जाएगा, 1 lakh equity shares, of, 10 each, just let me clear, 10 lakhs यह, 10 crore सो नहीं है, 10 lakhs यह, sir, अब आता है, sir, authorized का, issued, कितना issue किया है, देखो, 4 lakh, divided by 10, यानि 40,000, already जी, और 20,000, fresh issue है, तो total कितनी हो जाएगी, 60,000, 60,000 equity shares, of, 10 each, अब दो कैटिगरी बना लो, subscribed and fully paid, subscribed and, fully paid up, अब देखो, sir, subscribed and fully paid up कितनी है, 10,400,000, इसमें कितनी है, 20,000, 20,000, equity shares, of 10 each, less, calls in, calls in, arrears, calls in arrears, I have already calculated, 7,000, 2,400, 7,000, 2,400, और 800, यह हो जाएगा, total call scenario, amount लिख दूँ, अब मैं, authorized तो सा 10,000, लैक से, double line हो जाती है, issued में भी सा 6,000, हो जाएगी, और double line हो जाएगी, अब इधर कितनी है, 4,000, और इसमें, plus क्या हो जाएगी, 2,000, और इसमें, minus क्या हो जाएगी, यह, 7 plus 2 is 9, यह हो जाएका, 10,200, यह हो जाएगा, 10,200, minus कर दो, तो कितनी हो जाएगी, 5,00, 89,800, दन, यह कहाँ जाएगा, 5,00, 89,800, यह बनके तयार हो गया, मेरा extract, of balance sheet with, notes to accounts, presentation था, हाँ call scenario था, जो हमने पहले ही, calculate कर लिया था, जो कि आपको problem, दे सकता था, जो कि आपको problem, दे सकता था, that we have already, calculated, क्या बोलती ही जनता, क्या मुझे next question की तरह, बढ़ना चाहिए, जल्दी बोलू, बढ़ें, बढ़ें, done, screenshot captured, दस मिट के, असपास लग्या हो, इस question कर रहे हैं, चार मिट का, चार नमर question है, दस मिट लग रहा है, मतलब ठीक speed है, हाँ, क्यों हो sir, sir, 180 minutes divided by 80, तो something around 2.5, मिट में आप कर सकते हो, एक number के लिए, तो 4 number है, multiply करो 2.5 से, तो 10 number में, बिल्कुर आपने perfectly time पर सॉल कर दिया, अब आजाओ, next question पर, question number 22, आजाओ, मिना, बिना, और बिना, बिना, बिना में भी फर्व, were partners in a firm, sharing profits and losses equally, trial balance, है, trial balance, sorry, their balance sheet, sorry, 11th का याद आगे, trial balance, as on 31st March 22, was as follows, balance sheet of मिना, बिना, बिना, as on 31st March 22, मिना, बिना, बिना, जनर्र बांट दो, Sunday creditors, रुकु जाओ, plant and vicinity, stock debtors, cassette bank, बिना, डाएड, oh, sorry, death का question है, बिना, डाएड, on 30th June 2022, last balance sheet, कितने महीने हो गए, अप्रेल में जून, पूरे तीन महीने हो गए, चालो, according to the partnership deed, the executors of deceased partner will, were entitled to, balance and capital account, बिलकुल दे देंगे, ये रहा, ये रहा, balance and capital account, 75,000, जनर्र बांट देना भाया, ये आपका hidden adjustment है, ठीक, चालो, कुछ और भी बात लेकी होंगी, पढ़ लेते हैं, पहले question को देहान से, salary till the date of death, 25,000 per annum है, एक quarter की निकालना पड़ेगा, share of goodwill, calculated on the basis of, twice the average profit, of the past three years, past three years के profits are given, working good बहुत बनेगे, share of profit, from the closure of last accounting year, till the date of death, on the basis of average of three completed years profit, before death, तो average profit का, इस्तमाल यहां भी कर लेंगे, बीना, बिद्रू, 15,000 on first zone, 22, for paying her daughter's school fees, prepare बीना's capital account, to be rendered to her executor, बना देंगे, ध्यान रखना, यहां पर interest on drawing भी लगा सकते थे, लेकर rate is not given, तो हम नहीं charge करेंगे, आजाओ, बीना's capital account, to be represented to her, to be represented to her executor, आजाओ, यह बन गया format, और format थोड़ा सा proper, आराम से करता हूँ, बहुत speed में करा रहा हूँ, मुझे ऐसा लग रहा है, चालो, बीना's, capital account, to be represented to her executor, सबसे पहले क्या आएगा, उसका balance, brought down, balance is 75,000, देखो, balance sheet से start करते है, कितना है balance, 75, जनरल रिजर्व बार्ट दीजिए, 30,000 का, 1 by 3rd, 10,000, बाए, जनरल रिजर्व, आप बोलो के सार, लिखा ही नहीं था, नहीं लिखा न, सबसे पहले बार्टो, hidden adjustment, भूल जाओगे, ठीक, हो गए यहाँ से, capital balance दे दिया, और general reserve दे दिया, और कोई अस item तो नहीं बटना चाहिए, नहीं है सर कोई item, अब तो आज आते हैं हम, उनके, terms पे, salary till date of death, 25,000 per annum है, तो by salary, by salary account, 25,000 अगर पूरे साल की है, तो 3 months की कितनी हो जाएगी, तो 3 months की कितनी हो जाएगी, 1 by 4 कर लो बैसे ही, हाँ, divide by 12 into 3 कर दिया, मैंने वही बात है, समझ जाना आप लो, तो 4 से divide करूँगा, तो हो जाएगी, 6,250, 6,250, दे दी सर आपने salary, सेर आप गुडविल, calculated on the basis of twice of the average profit, average profit निकाल लेते हैं पहले, working note बनेगा, ठीक, गुडविल कैसे होई, गुडविल is equals to, average profit into 2, average profit आएगा, सर 3 years के profits बताओ, 1,20,90, 150, 1,20, 90, 1,50,000, कितना हो जाएगा, 21,15,36, divided by, 3, 1,20,000, average profit आएगा, 120 into 2, value of goodwill is 240, अब इसमें बीना सेर आफ प्रॉफिट, बीना सेर आफ गुडविल, 240 into 1 by 3, कितना होगा, 80,000, कुछ लिखा नहीं है, पुराने partners, 1 is to 1 में ही देंगे, क्योंकि पुराना भी यही है, नया भी यही होगा, 40, 40, 42 दे देंगे, सेर आफ गुडविल, ठीक है, आजाओ, बाए, पहले पार्टनर करना हो, मीनास कापितल, मीनास कापितल, 40,000, 40,000, इसके बाद बेटा ध्यान समझा, अब क्या लिखा है कॉश्चिन में, ये कर दिया है, टिक करते जाओ, सेर अफ प्रॉफिट फॉफिट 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 वद देट अफ देट, अब उसका क्या कर लो, आप निकाल लेते हैं, ठीक है? तो प्रॉफिट का भी इधर ही कर देंगे हम, इधर जगे बची हुई है, हाँ, तो एवरेज पॉफिट कितना आया? 1,20,000, अगर फर्म 1,20,000 पूरे साल में अर्न करती है, तो तीन महीनियम कितना आन करती, सर, तीन महीनियम फर्म आन करती, 30,000, और अब इसमें बीना का सेरव पॉफिट कितना हो जाएगा? सर, 30,000 अगर फर्म आन करती थिन महीनियम意 sentir, तो बीना का हो जाता हो 1 y 3, तो 10,000 रुपीस उसको मिलेगा share of profit, अब 10,000 कहां से देंगे, profit and loss suspense account, by profit and loss suspense account, 10,000, सब कुछ दे दिया क्या, बचा हुआ है, drawings उट लख दो, उसको एक जन, 15,000 रुपीस की drawings, तो drawings आएगे इधर, two drawings, कितने के drawings किये हैं उन्होंने, 15,000 रुपीस की drawing किये, कुछ और तो नहीं बचा, नहीं से, total कर लो, balance कर लो, तो एक्जीक्यूटर को चला जाएगा, हाँ, कितना हो जाएगा, यह हो गया, सर, 90, 90 plus 30, 120, 120 plus 75, 195, 2,001,250, 1,00, भूल गया, देखो, फिर से, 90 plus 30, 120 plus 75, 195 में 6 किया, 195 plus 6, 2,001,250, ठीक है, और यह चला जाएगा, तू, बीनास, एक्जीक्यूटर, 15 माइनस कर देजी, सीदा-सीदा, तो, 186, 250, endersomething,gie, It's a source capture, आपड़ी, और सेी, निए म५्यन, हो गया, Washa, it's screen sensor capture, कर लो जली से, नेक्स सुषिन कीतरो भूूं करेंगी, उसके बार, हाँ जी, screen source capture, था आपनी, कुछे, calculation mistake लग रही कया, हाँ, सर, एक गळवड़ि कैंपनी, It's not a calculation mistake. It seems to be a general result 30 पूरा नहीं जाएगा, 10 मिलेगा, 1 वाय थर्ड Yes, 1 वाय थर्ड मिलेगा, Sir तो सीधा सीधा 20,000 रुपए हर जगा कम कर दी, that's it 20,000 रुपए यहाँ भी कम हो जाएगा गलत चीज नहीं मिटा न 20,000 रुपए इधर भी कम हो जाएगा 20,000 रुपए इधर भी कम हो जाएगा That's it, 166 यह हो जाएगा, 181 हो जाएगा, 181 हो जाना चाहिना अब, हाँ 181,250 181,250 I think now perfect वो जनरल जाएगा, 30,000 का 1 3rd Now perfect, please capture this screen shot Moving towards next question Hmm, चालिये Done आजाएगे, यह 4 मा का कॉश्चन था अगेन उतना ही टाइम लगना चाहिए, 10 मिट क्या सपस अब आगया, कॉश्चन नमबर 23 और 6 माक्स पास दी हाँ जी, रुख जाओ, कॉश्चन नमबर 23 आगया पास दी रुख उसके बाद, उसके बाद मुझे एंटरी पास टर्नी है इजी, इजी, six marks में easy question, easy question, easy question, easy pg, easy pg, आजाओ, आजाओ, जल्ली से entry pass करना है, इससे आसान question for six marks हो नहीं सकता, इससे आसान question for six marks हो नहीं सकता, ठीक है, यह general का format है, एक बार copy paste कर लो, क्योंकि हो सकता, दो pages में जल्ला entry चले जाए, नमर और transaction सार, more, चलो, कर दिया, आजाओ easy pg question, बहिया, unrecorded assets of 18,000 was taken over by Tina at 16,000, और Tina क्या है, Tina must be a partner, हाँ न, हाँ, Tina and Rina partner है, तो करना क्या है बहिया, Tina's capital account have it to realization account, Tina's capital account have it to realization account, कितने से, अरे 18 को side करो, कितने में लिया है, 16,000 में लिया है, unrecorded assets taken over by, unrecorded assets taken over by, taken over by Tina, चलो, next transaction, Rina agreed to pay her brother's loan of rupees 23,000, तो क्या करना है, brother's loan कहाँ चला गया होगा, realization में, तो realization account have it to Rina's capital, realization account have it, realization account have it to Rina's capital account, amount, narration क्या है, amount 23 है, और क्या लिखा हुआ है, Rina paid brother's loan, Rina paid brother's loan, right, 23, 23, right, अब आता next, stock of 30,000 was taken over by, a creditor of 40,000 in full settlement, 5 मुने complete कर लाइं question, कोई दिक्कत नहीं, time हम नहीं जाने देंगे, stock of 30,000 was taken over by, a creditor of 40,000 in full settlement, entry चाहिए क्या इसकी जरा बताओ, अरे सब दोनों adjust हो गही न, realization account have it to realize an account, entry pass करने कोई sense है, क्या, अरे 30,000 के stock को वो 40 में ले रहा है, या तो stock बढ़ गया होगा, या creditor कम हो गया होगा, in both the cases, अगर हमारे creditors full settle हो रहे हैं, तो इसमें कोई entry नहीं, लिख दो, be confident, no entry, लिख के आना ऐसा नहीं कि मैंने में सोच लो, no entry, ऐसे लिखना पड़ेगा, एक्जामेर को नहीं बता, expenses of resolution 41 वे पिड़ बार रिना, realization account have it to Rina's capital, realization account have it to Rina's capital account, 40,000 and 40,000, ठीक है, expense paid वार रिना, चलो, creditors were paid 18,800 in full settlement of their account of 20,000, हमें 20 से मतलब नहीं है, ठीक है, हमें किस से मतलब 18,800, creditors को पे कर दिया, relation account have it to, cash, या bank, realization account have it to cash, realization account have it to cash account, कितने से, 18,800, creditors paid, creditors paid, last entry, टीनास loan of rupees 15,000 पार पेड, तुरो अचेक, लगए दो, टीनास loan account have it to bank, टीनास loan account debit to bank, कैसा नहीं करना, टीनास loan, टीनास पेड, कितना हो जाएगा सर, 15,000, capture करो, इसकी इंसॉट जल्ली से, किया, चलो, इसका भी कर लो, done, यह six mark का question, इससे आसान question तो हो नहीं सकता, ठीक, चलिए, next question, question number 24, अब हमार पास कह जाता है, question number 24, आ जाओ, इसमें भी entry pass करना है, question को read करेंगे पहले, लिखा हुआ है, pass necessary journal entries, for the issue of deventures, in following cases, issued 70, rupees 75,00, 9% deventures of 100 each, at a premium of 10%, redeemable at a premium of 5% after 3 years, issued 8,000, 9% deventures of 100 each, देको question में difference क्या है, first वाले में आपको amount given है, second वाले में आपको number of deventures issue given है, 100 each, at a discount of 6% redeemable at premium of 3% after 5 years, issued 90,000, 9% deventures of 100 each, at a par redeemable at par after 4 years, ठीक है, issue of deventures के entry pass हमें करनी है, आजाईए, तो format चाहिए सबसे पहले मुझे, ये रहा मेरे पास format, और क्या लुक हूँगा मैं पहले हैं entry, first case में पहले हैं entry, तो 3 case हैं मेरे पास, ये रहा मेरा first case, सबसे पहले क्या होगा सर, bank account debit to deventure application and allotment, क्योंकि लंसम में है, deventure application and allotment account, कितने रुपै से सर, देखो, 75,00,00 और कितना premium है, 10%, 75,00,00 का 10%, 750,000, तो अगर मैं यह से प्लस करूँगा, 75,00,00, plus 7,00,50,000, for security premium, तो कितना मिला होगा मुझे, 82,00, 50,000, कितने रुपै मुझे मिले होगी, 82,00, 50,000, 82,00, 50,000 रुपीस मुझे मिले होगी, क्या लिखूँगा, application received, राइट, अब important है second entry, ध्यान रखना, second entry में क्या, premium को भी credit करना है, और आपको बनाना है, premium for, P.O.R.D., premium on, redemption of adventures, कितना बनाना है, 5%, क्योंकर redeemable किस पे है, premium पे, issue भी premium है, redeemable भी premium है, right, चालो, तो मैं लिखता हूँ यहाँ पे, deventure application, allotment, account, debit, deventure application, and, allotment, account, debit, loss on issue of deventure, loss on issue of deventure account, debit, to 9% deventure's account, to 9% deventure's account, to securities, premium account, securities premium account, to premium on redemption of deventure's account, अब देखो, यहाँ तो face value जाएगा, 75 lakh rupees, और इदर क्या जाएगा, security premium, that is, 7 lakh 50,000, अब 5% premium on redemption of deventure's है, तो 5% कितना हो जाएगा, सब 7 50, अगर 10% था, तो 5% इसका half कर दीजिए, that is, that is 3 lakh, 75,000, हाँ जी सब 7 गादा हो जाएगा, 350, 50 गादा, 25, 25, 25, और यह 3 lakh 75,000, यहाँ डैविट होगा, और यह 82,000, 50,000 रुपीज से डैविट हो जाएगा, entry टैली जाना चाहिए, क्या लिखेंगे नदेशन, deventures allotted, यह हो गई हमारी, entry for case number 1, clear, अब move करेंगे, case number 2 की तरफ, 8,000 deventures से 9% है यहाँ भी, 100 का एक है, discount लगता 6 रुपे, 6% का, तो 100 minus 6, 94 रुपीज में आपने इसको इसको इसू किया है, redeemable है, at a premium of 3%, तो 3% मतलब premium on redemption of deventures 3 रुपीज, discount is 6 रुपीज, चलो, entry pass कर ली, 94 रुपीज से आएगा पईसा 8,000 में, आजाओ, तो next page पे चलते हैं, यहाँ बनाएंगे हम generals, यह हो गया case number 2, पहले ही entry तो same होगी सर, bank account debit, amount will get changed, 8,000 into 94, to deventure application and allotment, deventure application and allotment account, application received, कितने रुपैसे सर जी, multiply कर लो बस, तो सर, multiply करने पर देखा, यह हो जाता, पूरा 100 से कर multiply करता, मैं तो हो जाता, 8,00, और 48 नहीं आ रहा, 7,52,000, 7,52,000, अब अलोट्मेंट के इंट्री में डिफ्रेंस आता, second entry, तो क्या होगा, deventure application, and allotment account debit, discount on issue of deventure account debit, loss on issue of deventure account debit, to 9% deventure's account, to 9% deventure's account, to premium on redemption of deventure account, deventures allotted, amount, यह दो, 8,000 और premium देना 3 रुपे का, 8,000 है, और face value है, और 100 रुपेस, 8,000 है, और premium देना 3 रुपे का, 8,000 है, और discount देना 6 रुपे का, यह तो जाए कितना, 7,52,000, 8 इंटु 6 इस, 48,000 हो गया, फिर यह हो गया, 8 इंटु 3 इस 24,000 रुपेस, यह हो जाएगा सर, 8 रुपे फेस वैल्यू जाएगा, और यह 8 इंटु 3 इस 24, एंटी टैली हो जाएगा, क्लियर है भई, हो गया, इस के इंटूर्ट काप्चर कर लो जल्दी से, next, 3rd case की तरह बढ़ता हूँ में, case number 2 is done, now, issued 90,000, 9% adventures of 100 each, at par, redeemable at par after 4 years, दोनों ही case कितके हैं, par के हैं, आसान, दोनों ही case कितके हैं, par के हैं, तो आसान, case number 3 की पहले हैं एंटूर्टी, bank account debit, 90,000 into 100, to deventure, application and allotment account, application received, amount कितना हो जाएगा सर, 9 के बाद आएगा, 0000 और 4,00 और चार जी जो अरड़ी था, तो हो जाएगा यह 90,000, कितना हो जाएगा, 90,000, अब दूसरी एंट्री बिलकुल एजी है, deventure application and allotment account debit, 2, कितने परसंट देवेंचर्स हैंगे भी, 9% देवेंचर्स, 2, 9% देवेंचर्स account, deventures allotted 90,00,90,00, clear? 9% देवेंचर्स देवेंचर्स देपर, रिदेवेंचर्स देवेंचर्स देवेंचर्स, तो screenshot capture कीजिए, ये question भी हो जाता है हमारा, move करेंगे, next question की तरफ, question number 24 is done, moving towards question number 25, 25 भी general entry पूच रहा है, in the books of Ganga limited, open call scenario account, wherever required, ये नई भी बोलता है, तो मैं तो हमेसे यह आपको suggest करता हूं, कि आप call scenario, call scenario, call in advance के माध्धम से काम करो, ठीक, चालो Ganga Limited invited applications for issuing 10,000 equity shares of 10 each the amount per share was payable as follows 2 on application 2 on application 3 on allotment 3 on first call 2 on second and final call चालो Applications were received for 15,000 shares 10 के लिए invite किया था आपने और applications receive होगा आपके पास 15,000 के लिए ओबर subscription का केस बनता है Applicants for 3,000 shares were rejected Applications money refunded Sairs were allotted on pro rata basis to the applicants of 12,000 shares Access money received with the application was adjusted towards some new one allotment नहीं लिखा तब भी आई कर दे All shareholders paid the allotment money except one seller who was allotted 200 shares These shares were forfeited The first call was made thereafter And duly received The second and final call was not yet made चालो Second and final call करना नहीं है First call कर लेंगे, receive भी कर लेंगे Allotment के बाद four feature करना है Pass and entries for the above transition to the books of Ganga Limited Open calls and record wherever is required तो देखो पहले तो ना थोड़े से मैं यहाँ पर यह जनरल के format से ले लेता हूं उसके पहले नेकर एक बनाएंगे हम क्या working note That working note is important Working note is important बारवर बोलता हूं Over subscription है ना बिल्कुब बना लिए करो इस तरह से चार्ट 15,000 applications were received 15,000 applications were received क्या आपने किया इसका Sir, 3,000 को आपने मना कर दिया कितने रुपए दिये थे आपने को 3,000 पे Access application 3,000 और एक application पे आपने मंगाया था 2 रुपए तो 3 into 2 6,000 रुपईस आप क्या कर देना refund कर देना Sir ठीक अब आता है second case कि Sir, बचे हुए 12,000 applicants को आपने अलोट किये 10,000 shares Access application 2,000 है Access application money 4,000 है इसको adjust कर रेना on allotment इसको adjust कर रेना on allotment ठीक अब एक working note और बनेगा कि एक shareholder ऐसा था जिसको 200 shares allot हुए थे तो उसको apply कितने shares पर किया हो उसने ठीक है तो हम के निकालते है number of shares applied number of shares applied इसका formula total applied total applied divided by total allotted और multiply कर दो number of shares allotted number of shares allotted right total applied कितना था 12,000 यह मतले लिना पंदरा नहीं जितना हमने जिसमें से किया हुआ है रेशो यही से बनेगा और इंटू 200 0000 जीरो चार्जिर चला जागा 120 इंटू इस 240 CS के लिए application दिया होगा मिले कितने 200 सेर्स मिले सर तो एक्सेस कितना हुआ 40 सेर्स तो असी रुपे इंगा क्या है access application money access application money to be adjusted on allotment to be adjusted on allotment 80 रुपे adjust कर दएंगे इनका अब बास समझेना इनने allotment का पैसा नहीं दिया है इनने allotment का पैसा नहीं दिया लिखा नहीं कहीं कि सर सब कुछ मिल गया except seruder who was allotted 200 सेर्स और इनने क्याने दिया allotment money नहीं दिया अलॉट मेंने कितना रुपए था तीन रुपए तो 200 सेयर्स पे तीन यानि कि 600 रुपए हमने ड्यू किया 80 रुपए अलड़ी अज्जस हो जाएगा 520 क्या हो गया कॉल से नहीं यह यह मेरे बर्खीनूर तयार हो गए कि अब मुझे कहीं नहीं रुको ना सीधा जनरे इंट्री पास करते जाओंगा काम हो जाएगा चलो तो पहली जनरे इंट्री किसकी पास होगी application receive करने की पहली जनरेंट्री क्या होगी application कितने से 15,000 से कर लो भी यह पहले इंट्री bank account debit 2 share application account 15,000 into 2 application received कितने रुपया होंगे? 30,000 रुपीज आपको receive हो होंगे अब second entry में करोगे आप allotment क्या बनेंगे allotment के एंट्री? share application account debit to share capital account कितने से? 10,000 share सी allot कर सकते हो? 2 रप जाना चाहिए face value के साथ to bank account to bank account कितने से? refer to working note no.1 2 मैं calls in advance account भी खोल रहा हूँ आप चाहते हैं तो उसको share allotment में डाल सकते थे लेकिन मैं हमेशा पसंद करता हूँ कहां पर डालो? refund कर दो 6,000 इनको shares नहीं मेले, 4,000 रुपए access application में to be adjusted on allotment. अब तीसरे एंटरी में allotment due करेंगे. share allotment account amount, debit, कितने से? 10,000 इन्टो 3 to share capital to share capital account allotment money due कितना due करोगे? कुछ गलबड लग रही है मुझे? 3 रुपई है ना allotment पर? 3 रुपई है, कोई गलबड नहीं सर. तो 30,000 रुपीज due कर दो. अब चलते हैं, receive करने के लिए. receive करने के entry होगी, bank, account, debit, पूरा कर दूँ क्या नहीं? ये तो सर, missing figure डालेंगे. calls in advance adjust करना है, अभी calls in advance को credit किया था मैंने पिसली entry में. कितने रुपई से सर? 4,000 रुपई से, ठीक है? calls in arrear account. इसको मैने बना लिया है, वर्किंग नॉट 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 में. calls in arrear account, debit. refer to working note number one. ये भी working note number one कर दू. to, share allotment. to, share allotment account. allotment money, allotment money, received. right? अब बास समझी ही बटे ध्यान से. allotment money, कितना जाएगा? 30,000. ठीक? इदर आ जाओ. 4,000 रुपए call sign advance है, 520 call sign area है. ये कितना है? call sign area कितना है? 520. और ये कितना है? 4,000. तो मिला कितना होगा? 26, 25,000. 25,480 रुपीज आपको receive हुआ होगा balance figure. आप क्या करना है? sir, first call due कर दो. नहीं. उनने बोला कि forfeit करो पहले sayers को. उसके बाद आपको first call due करना है. तो forfeit कर लेते हैं. forfeit करने के entry क्या बनती है? share capital amount, sorry, share capital account debit. कितने से called up? कितने से स को आप forfeit कर रहें? 200 से स, कितना रुपे called up है? दो application, 3 allotment. 5 रुपे called up है. ठीक, 2 calls in arrear. 2 calls in arrear account. 2 share for feature account. to share forfeiture account तो कितने रुपए हजार रुपए मांगे थे कितने रुपए नहीं दिये 520 नहीं दिये कितने रुपए दे दे 480 क्या हो गया यह हो गया आपका share forfeiture shares forfeited shares forfeited अब देखो एको सिक्वेंस जादा है ना these shares were forfeited the first call was made thereafter and duly received second final call करना ही तो लास्ट एंट्री हमे due करना हो रसीब करना है तो due करने के एंट्री बनाता हूं सर share first call account debit कितने से 10,000 into 10,000 into 3 बस यही तो गड़बल कर दोगे यहाँ याद रखना है कि 200 share तो cancel होगा है उन पर पईसा कैसे माग सकते हो यही तो question में इसलिए first call तक के एंट्री करवा रहा है आपको अलग करने के लिए यह सीखना है बटा share first call account debit 9,800 into 3 2 sorry share capital account share first call due कितना हो जाएगा यह 00 8 into 3 is 24 का 4 2 कैरी 9 into 3 27 into 2 29,400 रुपीस यह आपको due करने है यह आपने सही कर लिया तो मतलब आपका concept clear है यहां अटग गए यहां गड़बड कर दिया तो गड़ब करते है 200 shares को already मैं forfeit कर चुका हूँ उन पर मैं amount due मैं दा मांगी नहीं सकता ने cancel हो गए अब तो वो further ratio हो सकते है चलो अब होगी entry number 7 जिसमें मैं पैसे आएंगे पैसे आने के entry क्या bank account debit to share first call कोई call scenario नहीं लिखा हुगा कि सब कुछ मिल गया है तो first call received 29,400 and 29,400 this question is completed अब जल्दी से screenshot capture कीजिए starting from working note working note is very very important ये आपने बना ली तो general तो आपको मालूम है कि क्या होती entry pass दिक्कत जाती ही बटा working note बनाने में और working note सी तो हमें क्या मिल जाता है amount मिल जाता है clear चालो ये रहा मेरा first page of general entry ये रहा मेरा second page of general entry और third page पे एक मातर entry है third page पे एक मातर entry है clear चाले move करें next question की तरफ question number 25 का A था मतलब कि इसका internal choice B question और होगा two plus one कर देना allotment and balance amount on first and final call तो balance कितना बच गया पाच balance बच बच गया ना पाच 10 plus 1 is 11 हो गया ठीक applications were received for 1,20,000 shares again over subscription है तो working route मैं फिर से बनाने के लिए बोलूँगा आपको ठीक and and shares and shares were allotted on pro-rata basis to all the applicants the excess money received on application was adjusted towards some due on allotment allotment only देखो मैं वही सोच रहा था कि देखो पचास और 120 double से भी ज़ाद applications है और application तीन है allotment भी तीन है मतलब कि मेरे पस allotment के बाद भी पईसा बचेगा उसका क्या करूँगा question ने मना कर दिया हाँ पे कि भाई है due on allotment only करना application money in excess of some due on allotment was refunded पापिस कर देना a shareholder who had applied for 6,000 shares could not pay the call money and his shares were forfeited pass necessary general entries for the above transition in the books of Mukundh Limited कर ले पहले working note से सुरुआत करूँगा क्या करूँगा सर पहले मैं working note बनवाना चाहूँगा बिटा ध्यान से देखो working note important है बार बार बोल रो हूँ कितने रुपे कितने applications आए 1,20,000 applications आए और प्रोराटा में क्या बोला सबको 50 बार दिया तो access application कितना हो गया 70 और access application मनी कितना हो गया 2,10,000 बार समझ में कितना होगा 17 to 3 2,10,000 अब मुझे अलॉटमेंट पे कितना रख लूँगा 50 into 3 1,50,000 रुपीस ही मुझे कहां लगने वाले हैं अलॉटमेंट पे लगने वाले हैं तो अलॉटमेंट के लिए कितना रख लूँगा 150 इसके बाद भी कितना बच गया 60,000 इस पैसे को कर देना रिफंड यह होगे मेरा पहला वर्किंग नूट दूसरा क्या बोल रहे हैं कि एक सेरह ओलडर जिसने 6,000 सेर इसके लिए अपलाई किया था और तो उसको अलॉट कितने होगे तो हमें निकालना पड़ेगा अलॉटेड नम़र आफ सेर्स अलॉटेड इस इकल तू नम़र आफ सेर्स अलॉटेड इस इकल तू सेब टोटल सेम अलॉट्ट टोटल अलॉटेट डिवाइड वाय टोटल अप्लाईड मल्टिप्लाई गर लो नमर आफ सेर नमर आफ सेर स अ玩 number of sales applied number of sales applied total allotted कितने है 50,000 applied कितने है 1,20,000 और इनोंने number of sales कितने apply किये थे भाई ने भाई ने apply किये थे 6000 sales के लिए 1,2,3 1,2,3 1,2 6, 2 times से लगया अब यह कितना बचेगा अगर मैं 5,000 से 2 से डिवाइड करूँगा तो आएगा 2,500 कितने sales allotted हुए है भाई साब को 6000 हुने apply किया तो उनको मिले 2500 sales अब इसमें मैं access application इसलिए नहीं निकाल रहा क्योंकि allotment का तो पूरा पैसे जमा है हमारे पस और allotment पर उनने कुछ गलत भी नहीं किया है तो हमें सिर्फ यह किसलिए चाहिए था कि कितने sales को मुझे second and final first and final call नहीं मिलेगा एक और उन sales को मुझे forfeit करना है तो यह मुझे number of sales allotted चाहिए था clear बात है दो working load बनके तयार हो गए clear है चलो could not pay the call money और यह की call है तो कर लें entry कर रहें आ चाहिए entry के लिए क्या चाहिए मेरे पास अब entry के चाहिए सर आपको formats तो मैं थोड़े से general के formats copy कर लेता हूं चलिए यह मैंने थोड़े से general के formats copy कर लिए और पहले entry pass करता हूं पहले entry क्या होगी application receive करने की bank account debit one lakh twenty thousand into three to share application account application received three lakh sixty thousand right second interim करते है हम allotment share application account debit to share capital face value fifty thousand into three to calls in advance मैं चाहता share allotment कर देता है यहां पर लेकिन मैं क्या बोलता हूं हमेशा share allotment share allotment में या तो आप यह कर लो नहीं तो working node refer कर दो ना भही working node number one में इतनी महिनत की two bank two bank working node number one shares allotted shares allotted shares allotted आइजस कितना करना है 150 और 60 refund करना है तो यह आगया 150,000 और यह आगया आपका 60,000 अब कर लो allotment money due share allotment account debit कितने से 50,000 into three two share capital account that is 50,000 into two two securities premium account that is 50,000 into one allotment money due 150 total चाहिए one lakh capital के लिए और 50,000 आपको securities premium के लिए clear सर पैसा तो आएका नहीं allotment पे क्योंकि अलरडी रखा हुआ है हाँ तो मैंने इसलिए calls in advance में टांसफर करके रखा था ना अब उस calls in advance को टांसफर कर दो कहां पर calls in advance account debit to share allotment ठीक access application money adjusted access application money adjusted कितना 1,50,000 और 1,50,000 clear चलो यह entry number 4 तक तक कोई समस्य नहीं थी entry number 5 में भी due mail समस्य नहीं अभी due कर लेते हैं आ जाओ due कर लेते हैं share first and final call account debit to share capital to share capital account कितने से sir 50,000 into 5 2,50,000 रुपीज आपको क्या करना है due कर देना है ठीक first and final call due हो गई अब करते हैं receive receive करते से हमें ध्यान रखना कि calls in arrear entry क्या बनेगी bank account debit bank में balance जाएगा balance figure calls in arrear account calls in arrear account कितने से जाएगा sir 2,500 into 5 to share first and final call account first and final call received ठीक यहां पर कितना 250,000 कितना नहीं आया 12,500 नहीं आया तो कितना आया आया होगा sir आपके पास कि एंट्री पास करते हैं entry number seven होना चाहिए for feature के entry तो एंट्री होती for feature की share capital account debit कितने से sir 2500 into called up अब बताओ SPR को debit करूं कि नहीं करूं sir SPR के दो case बनते हैं received not received SPR allotment के साथ था और allotment मिल चुका है मतलब SPR receive हो चुका है receive हो चुका था हम उसको साथ छड़कानी नहीं करते ठीक तो क्या करूंगा आप मैं two calls in area two calls in area account to share for feature to share for feature right shares for fitted shares for fitted हाँ कितने से sir ये जाएगा 25,000 और ये जाएगा 12,500 तो balance figure हो जाएगा 12,500 ये हो जाती आपकी entry complete entry के साथ question भी जो हो आपका complete हो जाता है question भी जो हो complete हो जाता है ठीक है जल्दी से screenshot capture करने start करो screenshot capture कीजिए हम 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 चलो ये वाला भी कीजी आप जाता है this one और ये रहा आपका working note the most important part चलो now 25 का हो गया six markers चलने इसलिए बड़े questions है अब आता है question number 26 इसमें भी दो questions है माधव and गिर्धारी were partners in a firm sharing profits and losses in the ratio of 3 to 1 their balance sheet as at 31st March 2022 was as follows balance sheet of माधव and गिर्धार as on 31st March 2022 Capitals है Berkman Compensation Fund है इसके बारें कुछ नहीं लखा हुआ तो मुझे इसको बातना पड़ेगा देखेंगे Creditors है EPF है Machinery, Investments, Debtors, Provision, Stock, Cash अब हो किया रहा question भो भी समझना पड़ेगा on 1st April 2022 they admitted Jyoti into partnership for one for sale in the profits of the firm Jyoti brought 1,86,000 as her capital and 40,000 as her share of goodwill premium in cash the following terms were agreed upon stock was found undervalued by 23,000 stock undervalued tha तो बढ़ा दे न 20% of the investment were taken over by a greater at book value दे देना उसको investment claim on account of workman company amounted to 70,000 which was to be paid letter बाद में देना है लेकिन 70 का करना पड़ेगा आपको अल्री कितना यहां पर 60 है 10,000 रुपे और रिवालेशन से लेना पड़ेगा creditors included a sum of 27,000 which was not likely to be claimed फाइदा हो गया उठाद क्रेडिट कर देंगे पर पर रिवालेशन अकाउंट partners capital account on Jyoti's admission अच्छी बात है balance ही नहीं पूचा यह तो balance ही नहीं पूच लेता question clear हुआ मेरे लिए चलो तो बनाता हूँ अब मैं क्या re-valuation account and partners capital account अब re-valuation and partners capital account के formats चाहिए मुझे सबसे पहले बनाते हैं re-valuation account यह हो गया मेरा re-valuation account right यह हो गया मेरे क्या re-valuation account और next page पर बना देता हूँ मैं partners capital account तीन partner है तो मुझे तीन column बनाने पड़ेंगे ठीक है यह हो गया पहला partner यह हो गया पहला पार्टनर देसे सेकंड अंथर्ड इधर भी मुझे बनाना पड़ेगा यह हो गया पहला partner और यह होगा second and third partner यह बन गए मेरा partner's capital account चलो partner's capital account नेम बगरा समझने पढ़ेंगे जोती आई है बाद में और माधाव गरधर माधाव और गरधारी माधाव गरधारी जोती माधाव गरधारी और जोती यह बन गए मेरा partner's capital account और यह बन गए मेरा क्या revaluation account क्या बन गए मेरा revaluation account particular's amount particular's amount अब सर एक चीज़ समझ में नहीं आदी question कहां से start करें ऐसे questions के लिए तो देखो बटा आप question बैसे मेरे साब से adjustments से start करो we'll begin with the adjustments जोती brought 186 as her capital and 40,000 as a share of goodwill ठीक तो जोती के account में credit कर दूं क्या में सीधा यह रहा जोती का account और क्या कर दूं यहां पर buy bank cash लिखा है तो buy cash account जोती में कितने 186,000 अब देखो second बाला क्या लिखा हुआ इसके साथ कि 40,000 as a share of goodwill premium in cash अब यह goodwill premium आजाएगा किसमें बटेगा old partners के sacrificing ratio में तो sacrificing ratio गेवाने क्या नहीं गेवन नहीं तो क्या आजिम करते हैं कि चर्थ 3-2-1 ही क्या होगा sacrificing उनका old ratio क्या बन जाएगा sacrificing ratio चाहिए तो calculate करके भी सकते हो लेकिन आवसकता नहीं है नमबर नहीं कटेगा ऐसे किसमें क्योंकि सीज़ा सीज़े निकलते हैं ठीक है तो 3-1 हो जाएगा उनका old ratio था वही sacrificing ratio तो goodwill premium बढ़ जाएगा किस किसमें बढ़ जाएगा पुराने पार्टरस में किस ratio में 3-4 आ जाओ तो दे दूं यहाँ पर buy premium for goodwill account 40,000 था तो माधाओ का 3 था और इनका 1 था तो 30,000 और 10,000 दोनों को मिल जाएगा ठीक है पहला adjustment पहला है ने कर दिया अब बांकी टम्स बढ़ दें stock was found undervalued by 23,000 तो stock over value कर लो undervalued था stock की value बढ़ाओ के entry बनेगी stock account debit to revaluation account तो revaluation account के credit side stock 23,000 रुपीज से बढ़ा दीजिए that's it easy 20% of the investment were taken over by a girdar at book value चलो तो book value क्या है investments की 1,10,000 1,10,000 का 20% कितना हो जाएगा 22,000 किसने ले लिया गिरधारी ने ले लिया है किसने लिया है गिरधारी ठीक तो गिरधारे capital account में debit side के entry pass होगी गिरधारी is capital account debit to investment investment की value कम हो गई गिरधारी ने ले लिया कितने से 22,000 पे easy next claim on account of workman compensation amounted to 70,000 which was to be paid letter अब 70,000 का है तो हमारे पास already workman compensation fund कितना था सर सर ये था 60,000 तो additional 10,000 कहाँ पर डालोगे आप सर रिवालिशन डालेंगे एंट्री क्या बनेगी एंट्री क्या बनेगी work sorry revaluation account debit to workman compensation liability account कितने से सर जी 10,000 से ये बनेगी याँ पर ठीक हो गया next creditors included a sum of rupees 27 which was not likely to be claimed फाइदा हो गया creditors account debit to revaluation तो revaluation account के credit side क्या लिग देंगे by by creditors account 27,000 is there anything else? ना अब नहीं है सर कुछ भी इधर का हो गया सारे adjustments हो गया very good जब adjustments हो गया तो आ जाओ balance sheet पहे हाँ जी मादाओ और गिरदारिक कापिटल दो लाख तीन लाग दो लाख तीन लाख दो लाख ऑय balance brought down 3,002,002,002,002 लाइट चालो सा वारके मैं compensation already कर दिया हमने इसका काम creditors कुछ नहीं कर दिया कर दिया इंप्राइब फंड कुछ नहीं लिखा कुछ भी नहीं करेंगे मैसीनरी इंवेस्टमेंट अलड़ी कर दिया यहां पर हमें कुछ भी करनी का वसकता नहीं है अब क्या करना चाहिए सर अब क्लोज कर दो आप उंड़ी घ्रिवालेशन को को तो प्राफिट की लास और नगलेशन का प्राफिट की लॉस 15000 और अले टेन तॉजब्वे inhalation Smartने में पार्टनस Capital account बढ़ेगा किस किस में सर अपमाधः फिर्डारी कुसरेशन बड़ेगा sir in There old PSR, तो 40,000 का अगर 3 raise to 1 वाट हो गई तो 30,000 और 10,000 ये लो भी या capital आपका revaluation account close हो गया, revaluation close होगा फाइदा हुआ तो इधर जाएगा partners में buy buy revaluation account 30,000 10,000 कुछ और बचा है क्या नहीं, कर लो partners capital account, close, that's it 8 मेरे ख्याल से, पिछले साल CVS ने बहुत easy question पूछा था, 6 mark के हसाब से adjustments भी बहुत कम है figures भी सीधे-सीधे दी हैं, जहाँ पर totaling में भी दिक्कत नहीं हो 2,20,000 हो जाएगा ये ये हो जाएगा 3,60,000 ठीक 186 2,20,000 3,60,000 ठीक है, आजो तो अब ये बचेगा 2 balance carry down, कितना बचेगा 3,60,000 ये कितना बचेगा सर 1,98,000 और ये कितना बचेगा 1,86,000 प्लीज कैप्चर दी स्क्रीन सॉट प्लीज कैप्चर दी स्क्रीन सॉट आंसर हमारा एकदम परफेक्ट है न, बिलकुल सर बिलकुल परफेक्ट आंसर है सर जी, रिवालेशन पार्टनर्स बनाना था, रिवालेशन का स्कीन सॉट काप्चर कीजिए पार्टनर्स कैप्चर कीजिए, सॉरी, पार्टनर्स कैपिल दिख रहा है आपको, पार्टनर्स कैपिल कीजिए, और इसके बाद कीजिए, अब रिवालेशन का, तो मैं नेक्स कोशन की तरब मूब करता हूँ, अब क्योंकि इसमें इंटरनल चॉइस होगा, तो पार्टनर्स सिप सही होने वाला ये कोशन, इतना तुम पडिक करी सकते हैं सर, आजाओ, आजाओ, अब हैं राधिका रिद्धीमा रुपांसी, अब मैं टरपल र तो लिख Profits and Losses in the ratio of 3,5,2. On 31st March 22, their balance seat was as follows, balance seat of Radhika, Riddhima and Rupansi S on 31st March 22, Sunday creditors है, General Reserve है, इसको दियान रखना, बातना है, इडन अजिसमेंट है, Capitals है, Radhika, Riddhima, Rupansi, कैसे, stock है, debtors है, investments है, टीक? Chalo, items are very less. Ritimah retired on the above date and it was agreed that goodwill of the firm to be valued at 3 lakh. Building was valued at 6,20,000. Capital of new firm was fixed as 5 lakh which will be in the new profit-searring ratio of the partners. The necessary adjustment for this purpose were to be made by opening current account of the partners. पर पर रिवालिशन अकाउंट पार्टनर्स कापिल अकाउंट और रिद्धिमा को हाईलाइट करो आप रिद्धिमा मतलब यह वाली मडम जा रही है इनका रेशो यह था क्लियर आजाओ तो फॉर्मेट्स चाहिए सबसे पहले तो मुझे फॉर्मेट्स और यह नहीं मैं कर दो है अजस्मेंट के अटाके फिर्वेगर्स लेकिन दिक्कत होगी तुम्हें चलो कर देता हो न क्या दिक्कत हटाने में इस ताइम लेगा वही समझ लेता हूं बनाने में लग गया ठीक है यह बन गया मेरा क्या रिवालिशन अकाउंट प तो भी बन जाएगा बीजी अब भी बना देंगे भी यह यह बन गया क्या आपका रिवालिशन अकाउंट और यह बन गया आपका पार्टनर्स कैपिडल अकाउंट जस्ट नेट तो चेंज देर नेम्स राइट राइट चालो आजाए भी यह यह बनाता तब भी इतने ही टाइम लगता यह गड़बड़ होता बस लाइन लाइन अब आपस सॉरी ऐसा ले जाएंगे अब चालो के लिए रभी यह फॉर्मेट्स आप भी ड्रॉ करेंगे चाली ओहो तो मैंने फिकर्स आप लेफ्ट चाली चाली कोई बात नहीं है हो गया चालो चालो यह भी हो गया यह भी हो गया और यह भी हो गया कोई समस्य नहीं है हमारे पास पार्टनर जो है न अभी हम रुपांसी रादे का रिद्धिमा रुपांसी और रिद्धिमा जो है वो रिटायर हो रही है चलो अगें हम कहां से स्टार्ट करेंगे यह एजस्मेंट्स के साथ स्टार्ट करेंगे तो पहला एजस्मेंट क्या है कि गुडविल आप दॉफ फां वी वैल्यूट थ्री लाइक फर्म की गुडविल तीन लाइक है तो रिद्धिमा को गुडविल कितनी मिलेगी तो रिद्धिमा का प्रॉफिट से एंग्रिश हो क्या है सर फाइब अपॉन टैन तो थ्री का 5 upon 10 that is 150,000 रिद्धिमा को मिलेगा कौन देगा कौन देगा कौन देगा नाम बहुत कन्फिजिंग रिद्धिमा के लोग राधिका एंड रुपांसी देंगी किस रिश हों देंगी ति रिष्टी टू क्योंको नहा रिष्ट दिया नहीं उनका यह उनका गेनिंग बढ़ा की वानतो डिश्टी देगा त्वी एंड ओगा सूर्थे यह फंड जाएगा और रुपांसी में जाएगा 60,000, मिलेगा किसको, sacrificing partner, that is outgoing partner, that is Riddhima, तो राधी, राधीका, राधीका's capital account by रुपांसी's capital account, किसको मिलेगा, रिद्धिमा को मिलेगा, ये entry भाईया, देखो entry pass करना असान है, एक कसी काई बार posting गड़वड होती है, posting गड़वड होती है, ध्यान रखना बटा, चलो, कर दिये मैंने पहला, दूसरा क्या है, building was valued at 620, तो building की पुरानी value कितनी है, और अभी कितना कर रहे हैं, 620, तो कहा जाएगी भीया, revaluation में, building account, debit to, revaluation account, तो revaluation account के credit side by building account, कितनी से 620 करना है, 5 लेग पुरानी value, तो 1,20,000 से बढ़ा दीजिए सर, बढ़ा दी मैंने, नेक्स्ट क्या है अब, नेक्स्ट है सर, capital of the new firm was fixed at 5,00,000, और इसको किस ratio माटना है, उनके नए ratio में, नए ratio गिवन नहीं है मेरे पास, कुछ गिवन है के नए ratio के बारे में, कुछ भी नहीं लिखा, पुराना लिखा है, नए ratio के कोई बात नहींगी, तो जो नया ratio होगा, राधिका और रूपांसी की वीच, दो हो जाएगा, 3-2 किंकि 5 बाला चला गया, तो ये 5,00,000,000,000,000,000 बढ़ जाएगा, तो capital account का, बेसिकली हमें credit balance भी दे दिया, क्या लिखना है यहाँ पर, 2 balance, करेट डाउन, हां, कितना करना इनका, 5 लेक का, 3-2, Believe Yang का, तो 3,00,000,000,000, меся M kind का हो जाएगा, तीन लाक रुपए जो है, वो, ये वाली मैडम का हो जाएगा, और ये वाली मैडम तो जा रही है, तो ये वाली मैडम मा कितना हो जाएगा, 2,00,000, राइट, चलो, now I think we have done with all the adjustments हना अभी balance जो भी difference आगा उसको करेंगे अब आजाओ balance sheet पे balance sheet में syndicate कुछ नहीं करना general reserve बार दीजिये किस ratio में old partners old PSR 3, 5, 2 3 by 10, 5 by 10, 2 by 10 ये बटे का पाए general reserve account 40,000 का 3 by 10 10 तो 10 से दिवाइट के 4 4 into 3 is 12 4 into 5 is 20 4 into 2 is 8 बार दीजिये साज जनल जनल capital balance 3, 2, 1 by balance brought down 3 lakh 2 lakh 1 lakh right चलो sir और कोई ऐसा इडिम हिरें जिखना हो जिसको करना हो है just कुछ भी नहीं करना sir अब हमें कुछ भी नहीं करने इसे clear बात आप क्या कर लो अब चलो अब रिवालेशन को जड़ा रिवालेशन को जड़ा देखो profit आ रहा है कि loss आ रहा है यहां तो profit आ गया कितने का profit आ गया 1,20,000 का profit आ गया यह 1,20,000 कहां बटेगा partners capital account बटेगा राधी का रिद्धिमा रूपांसी 120 का 3 by 10 36,000 5 by 10 60,000 2 by 10 24,000 कितना हो गया 1,20,000 हो गया क्लियर बात है जी चलो अब यह 36,60,24 यहां पहुचाना भी पड़ेगा by revaluation account 36 60 24 सब कुछ कर दिया आपने बहुत बढ़िया अब कर लो इनकी balancing अब देखो किस कौन से side बढ़ा आ रहा है यह लिख रहा है मुझे रूपांसी का लग रहा है यह वाला side बढ़ा रूपांसी करेंट अकाउंट रूपांसी करेंट अकाउंट में जाएगा जो भी balance बचेगा है रिद्धिमा कितना हो रहा है इनका हो रहा है सब्सक्राइब कर देना है देने के वारे में कुछ लिखा नहीं है तो लोन अकाउंट ट्रांस्फर कर देंगे एक बार री काल्कुलेट जरू कर लो 150 गुडवेल हो गया टू प्राना वैलेंस तो थो थी फिप्टी थी फिप्टी प्लस ट्वेंटी इस ट्री सेवेंटी प्लस सिक्स्टी तो फोर लैक थर्टी थाउसड इसके बारे में कुछ ल 9D कि फोर लैक थर्टी था अ सब्सक्रेइस आप देखों इनका क्या बच रहा है da MP3 9 ब क्यों गदी चोटा पडेगा तो यह कट्यों का ट्राb simpler बाबार रहा तो क्या करना है इधर भी आपको कर देना है बाइ कहना में राधिका राधिकास करेंट अकाउंट बैलेंस निकाल दो कितना आ रहा है बस त्री थर्टी सिक्स प्रस ट्वल्ड फॉर्टी एट और कितना है नैंटी फॉर्टी टू थाउंड का डिफरेंस है यह बन जाता है मेरा पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट अब आपको क्या करना है स्क्रीन सॉट कैप्चर करना जल्दी से आफ फॉर्टी टू आया इनका ल greet फॉनका कितना आया फॉर्टी आया इनका कितना आया फोर थर्टी आपने रिडिमा की लोन अकॉंट ट्रांसर कर दिया क्लिएर ब सब्सक्राइब था आ किसिटी two लोन फॉर्टस एघ्रिवार्ड के जी का जा चीक है, चालो, now we have done with all the six mark questions of the part A, क्योंकि question number 27 से क्या आता है, part B, part B, analysis of answer statement, book number 3, चालो, तो, so far we have completed how much marks, 60 marks complete कर लिये, 20 बचा है बीबी, which of the following is a tool of analysis of answer statement, statement of profit and loss, ratio analysis, balance sheet, notes to accounts, देखो ये profit and loss, balance sheet, notes to accounts, तूल नहीं है, इन पर तूल लगाए जाते है, ये तो subject matter है, तो answer क्या होगा, ratio analysis is a tool of analysis of analysis, statement, is that clear, clear, आसान था, चलो, next question आता है, question number 27, कही, internal choice है, dash ratios are calculated to determine the ability of business to service its data in long run, अरे, short run में तो, liquid, वो होते हैं, आपके liquidity क्या बोलते हैं, उसको, current ratio or liquid ratio, when you talk about the long term, तो solvency ratios, चेक करेंगे, बहुत बढ़ी है, ये definition तो solvency ratio की, पढ़के कही हो, तो समाझ में आएगा बिटा, सीधा-सीधा question है ये तो, next, 28, the inventory turnover ratio, from the following information will be, revenue from operation, gross loss ratio, average inventory, ओभाई, ओभाई, gross loss है, तो देखो, ITR का formula क्या है, invented turnover ratio is equals to, cost of revenue from operation, upon average inventory, अब cost of revenue from operation, क्या होता है, cost of revenue from operation is equals to, revenue from operation, minus gross profit, plus gross loss, तो, in this question, there is a gross loss, 12 lakh का आपके पास revenue from operation है, plus कर दीजे, gloss loss 20%, that is 2 lakh 40,000, तो cost of revenue from operation is 4 lakh 40,000, अब, sorry, 14 lakh 40,000, divided by, 2 lakhs, 2 lakhs, 2 lakhs से डवाइड कर दीजी, एक, दो, तीन, चार, एक, दो, तीन, चार, अब ये बचा है, 7.2 लगा दूं क्या, 7.2 लगा दूं क्या, मुझे इतना ही कुछ समझ में आ रहा है, कि 7.2 हो जाना चाहिए, let's check the answer, yes, अच्छा कौश्ट हैं था, gross loss दिया, कई बार क्या होता हम, flow flow में gross profit ही पढ़ते हैं, maximum time profit होता है, आपके पास, loss दिया, तो cost of revenue from operation बढ़ जाएगी, आपको बात समझे ना बिड़ा, मतलब लागा जादा आई, बेचा कम है, तभी तो loss हुगा है, gross loss हो गया है, अभी हम तो अधर जाई नहीं रहें, cost में ही आपका loss हो गया है, clear है, अच्छा question, 28, now, question number 29, यह लिखा है, मैं समझ गया हूँ, कि इस मेंने दो पार्ट है, internal choice है, interest of rupees 3000, received in cash, on loans and advances will result in, analyze करना पड़ेगा, क्या लिखा है, interest मिला है 3000 रुपे का, cash में मिला है, on loans and advances will result in, cash inflow from operating activities, cash inflow from investing activities, cash inflow from financing activities, no change in cash or cash equivalent, बात समझ गया है, हम consider क्या करेंगे, कि sir, यह एक non-financial enterprise का है, अगर financial enterprise का होता तो, operating में जाता, तो non-financial enterprises का है, तो कहां जाएगा, cash flow from investing activities से पैसा आया, is that clear, next, in case of a financial enterprise, देखो आगया, मैं बात ही कर रहा था, whose main business is landing and borrowing, interest paid and interest received are classified as, operating activity आख बंद करके लगा दो आंसर, क्या होगा, operating activity होगा, आख बंद करके लगा दो आंसर, next question, question number 30, which of the following transaction, will not result in flow of cash, not in flow of cash, okay, cash withdrawn from the bank, issue of shares, purchase of investment, payment of wages, हाह, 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 यह क्या बात कर रहा है, यार, cash withdrawn from the bank, cash account, debit, to bank account, contra entry है, सर, दोनों ही पार्ट होते हैं, cash and cash equivalent का, तो कोई cash inflow नहीं रिकार्ड होगा, आंसर लगा दीजिए, आंसर लगा दीजिए, लेकिन मैं आपको बोल रहा हूँ, आप इस question के basis पे बिल्कुल मत लगाना अंदाजा, कि 23, 24 का भी paper ऐसे ही आएगा, 23 में आगया कुछ परस्थियां होंगी, समझ रहे हैं ना आप, अभी लेकिन ऐसा नहीं आएगा, इतना easy type के question, के लिए चलिए, next question की तरह पढ़ेंगे भई, that is question number 31, 1, 3 marks question आगया, क्या लिखा हुआ है, under which major heads and sub heads, will the following items be presented in balance sheet of the company, as procedure 3 or part 1 of the company's at 2030, अरे bills receivable, पहले क्या पूच रहा, head पूच रहा है ना major head, bills receivable, major head current assets, अच्छा और major head बताऊं क्या, रोक जाओ, assets, current assets, और किसमे जाओगा, trade receivable, किसमे जाओगा, trade receivable, securities premium reserve, equity and liabilities, shareholders fund, reserves and surplus, calls in advance, my favorite one, equity and liabilities, current liabilities, other current liabilities, ये तीन नमबर आपको मिल जाते हैं, three marks आपको मिल जाते हैं, इतनी सी बात बताने का, बार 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 बोलता हूं, जब भी पढ़ाता हूं, balance sheet का format तो आना ही चाहिए आपको, इससे एजी चीज नहीं हो सकती, balance sheet के format से, clear बात है जी, चालो, question number 31 is also done now, moving towards question number 32, और थी मार कोशन है, बता हूं, यह तो theoretical question आगया, किस process की बात कर रहा है यह, यह tool तो है, कौन से tool की बात कर रहा है, कौं सा process है यह क्या आप अंदाजाय लगा सकते हैं जली से बोलो हाँ जी कौन सी process की बात कर रहा है हाँ जी क्या बोलेंगे इस process को सर इसके तो नब तो कह लिखना आपको वह सिंपल हैं सब इट इजा फैनेंसल स्टेट्मेंट आनलेसिस कौन सी प्रफसेस है यह नविएस आपनेंसल स्टेट्मेंट ऑप्जेक्टिब क्या है दो लिखना है ना चार बता दू अप तो अठरे देखो मैं आप इसको डिटिल कर लेना है, क्या, liquidity जानना है, sir, business की, solvency जानना है, sir, business की, profitability जानना है, sir, business की, sir, business की financial position जानना है, performance जानना है, और कितना लिख सकते हो, लिख दो, clear बात है जी, it is too easy, I think, चलो, चलो, question number 33, और 33 में हैं 2, A आ गया, B भी है इसका, calculate revenue from operation of BN limited from the following information, current assets 8 lakh rupees की है, quick ratio 1.5 is to 1 है, current ratio 2 is to 1 है, invented and over ratio 6 time है, goods were sold at a profit of 25% on cost, बस, यहीं से तो मैं पकड़ लिया question को, question 2 है 2 है, 2 है, क्या करना है बिटाब बताओ, current assets अगर मैं current ratio लगा दूगा, current ratio अगर मैं लगा दूगा, current ratio अगर मैं लगा दूगा, current लगा, current liberties मिल जाएगा, current liberty मिल गई, लगा दूगा तो क्विक रेश्व सा क्या जायेगा आपको तो क्या आजाएगा revenue from operation आजाएगा clear है यही बस पकड़ना important था अगर आपने एक बार पकड़ लिया तो फिर तो आसान है चलो तो सबसे पहले कौन सा रिशो लगाते हैं current ratio लगाते है current ratio is equal to current assets upon current liabilities current ratio क्या given question में 1.5 sorry current ratio is 2-1 2 upon 1 and current assets are 8 lakh rupees यह 8 lakh रुपे current liabilities कितनी हो जाएंगी sir कर लो भाई यह solve current liabilities is equals to 8 lakhs upon 2 to 4 lakh rupees क्योंके current liabilities अब लगा लो quick ratio that is quick assets upon current liabilities to quick ratio मेरे पास कितना है 1.5 raise to 1 1.5 raise to 1 is equals to quick assets I don't know but current liabilities I know the quick assets will be 6 lakhs 6 lakh क्या आगे मेरे क्या quick assets current liabilities 4 lakh है एक आप क्या करना है sir अब आगे अब निकाल लेता हूं inventory inventory कैसे निकल गई सर इनिवेंटरी हो गई ही current assets minus quick assets current assets 8 lakh rupees की है sir जी और quick assets सर आपके पास 6 lakh रूप है की है as calculated now inventory is 2 lakh rupees अब लगाओ inventory turnover ratio का formula cost of revenue from operation upon average inventory ठीक है अब inventory turnover ratio is 6 times inventory turnover ratio 6 times is equals to cost of revenue from operation I don't know average inventory is 2 lakh rupees the cost of revenue from operation is 6 into 2 is 12 lakh rupees बढ़िया question भी या अब मुझे कहने कालना है gross profit that is cost of revenue from operation into 25 percent given in a 25 percent on cost चलो sales पर नहीं कोस्ट पर यह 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 मेरे पास cost यह तो 12 lakh का 25 percent कितना हो जाएगा sir और 1 by 4 कर लो तो 3 lakh रूप हो जाए gross profit 3 lakh रूप होगा gross profit revenue from operation क्या है revenue from operation क्या है revenue from operation क्या हो जाएगा sir revenue from operation is equals to cost of revenue from operation plus gross profit तो यह 12 lakh plus 3 lakh यह तीन नमबर के साब से चान दो नमबर के साब से बहुत बढ़ा कर दिया है लेकिन ठीक है सारे स्टेप्स तो perform करनी पड़ेंगी यह आगई मेरी revenue from operation is 15 lakhs अच्छा कोशन है screen sort तो बनता भी यह जल्दी से screen sort capture कीजिए पंदर लाग रुपय आ गई ना बिलकुल चलो चलो नेक्स कोशन पर आते हैं अब हम इसका part B भी है न आ जाओ आजाओ जल्दी से जाओ the operating ratio of a company is 60% operating ratio 60% मतलब की जो भी हम बेशते हैं उसका 60% हमारा operating cost होता है the state by the purchase of goods costing 20,000 will increase decrease or not change the operating ratio नहीं नहीं यह cost बढ़ गई है अगर हमारी तो वो तो ratio के साब से according to change हो जाएगा नहीं no impact क्या आएगा लिख देना no impact कोई impact नहीं आएगा लिख देना तो मेरे काल से अब यह 3 marks का होगा यह 1 marks का होगा ना देखो question के साब से मैं marking change कर देए यह it is for 3 marks क्योंकि इसमें हमें तीन ratios calculate करना पड़ा क्या-क्या current quake और invented turnover ratio तब जाके हमारा answer आया ठीक है चलो sir अब चलते इसके part B की तरफ part B ओहो यह भी theoretical question है the debt equity ratio of M Limited is 2-1 देखो मैं क्या करता हूं ऐसे question के लिए ने बहुत बढ़िया काम करता हूं कि मैं माल लेता हूं debt equity लिखा है ना ठीक है तो इसका मतलब क्या हुए debt upon equity तो मैंने क्या consider कर लिया कि company के पास debt है ना देखो 2,00,000 कितना बड़ा figure है 5,00,000 तक का figure आ रहा है company के पास debt जो है वो 10,00,000 है तो company के पास equity कितनी है फाइव लैक रुपीस तभी टूरेश्टूर ने बना न यह यह देखो step है यह बहुत important step है कर लिया आपने अब क्या करना है अब जो भी इसमें change हो रहा है वो change इसमें करते जाना आपका ratio को सही आएगा चालो तो बताना है कि increase होगा या कि कोई change नहीं आएगा debt equity में obtained a loan from ICIC bank 1,00,000 पेवल आफटर 5 years देखो आपने loan लिया तो company क्या बढ़ गया होगा debt बढ़ जाएगा अभी debt कितना हो गया 11,00,000 और equity 5,00,000 है तो आपका numerator बढ़ गया denominator constant है तो क्या होगा ratio increase हो गया debt equity ratio will increase ठीक ये कर दिया इसको हटा दो ये कर दिया ना इसको हटा दो अब अपना चलते हैं second की तरफ original situation 10,500 है purchase machinery for cash और cash में machinery purchase की ना तो मेरे debt को impact कर रही ने मेरे equity को impact कर रही तो no change लिख दो no change लिख दो फिर क्या है redeemed 9% deventures of 1 lakh हाँ deventure redeem किया तो मेरे debt जो है वो कम हो जाएगा debt कम होगे equity कम नहीं हुआ numerator कम होगे denominator कम नहीं हुआ तो ratio क्या करेगा decrease हो जाएगा next issued equity shares of for purchase of machinery of 5 lakh to the vendors इस केस में क्या हो रहा है देखो इस केस में क्या हो रहा है अब मेरे debt को impact नहीं है लेकिन मैंने क्या किया equity issue कर दिया तो मेरे equity बढ़ जाएगी क्या हो जाएगी बेटा मेरी equity बढ़ जाएगी लेकिन debt में कोई impact नहीं है debt में कोई impact नहीं है अब तो यह one is to one हो जाएगा तो मेरा debt equity ratio decrease हो जाएगा first case में increase हो रहा है second case में no change है और third case में decrease है और fourth case में भी decrease है सब जगे decrease है ना सब जगे decrease है ना हाजी सा बिलकुल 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 दो जगे decrease है एक जगे increase है और एक जगे no change clear है screen shot capture करो move करते है last question of the day यानि की हमारा आखरी question और आखरी question तो सर आखरी ही होता है मतलब मैं सही suggest करूँगा आपको की आखरी question आपने exam सबसे पहले करना क्योंकि दिमाग पूरा आपका completely exhaust हो चुका है अब और तब आपको करना है cash flow का question sorry cash flow है की नहीं है oh एक मिट एक मिट question cash flow नहीं है क्या एक मिट पढ़ लेते हैं क्या लिखा हुआ है आजाओ आजाओ पढ़ लेते हैं हाथ hypothetical situation पढ़के answers देने हमें कुछ आजाए आजाओ भी पढ़ो question पढ़ो question पढ़ो question पढ़ते हैं read the following hypothetical text and answer the given questions on the basis of same scheme sujata started a small enterprise business grew the under the skill India scheme as the business grew the revenue started increasing and she decided to form sujata limited to achieve her objective within with 10 other like-minded persons the financial position of company is given in the balance seat as at 31st March 2022 और हमारे पास है share capital है reserve surplus है statement सब कुछ है चलो next में क्या है हमारे पास ये भी है question क्या है addition information depreciation given है one lakh charge during the tangible letter ठीक बाता जी on the basis of above information prepare the cash flow statement मैं तो खोस हो गया था कि कैस्वलो नहीं बनाना उन्हें मुझे लगा कि कुछ question बूचेगा बदा दो की position कैसी हो रही क्या है उसका decision में यह सब पूछेगा उनने तो बोल दे सब cash flow statement बात खतम हो जाती है तो tension का है लेना भाई यह बना लेते हैं cash flow statement को बड़ी बात है क्या आ जाओ आ जाओ बना लेते हैं cash flow statement ठीक है चालो तो बैसे format तो नहीं है सच कोई लेकिन क्या करते हैं हम ऐसे बना लेते हैं चालो यह बन गया एक और ऐसे तीन हो बना लो क्यों बना लो तीन सर यह हो गया आपका operating एक बना लो investing और एक बना लो आपका financing tick I'll say it as A cash flow from operating activity अब बना लो B cash flow from investing investing activity यह बना लो C इन्फर्मिशन है वन लेक्ट डेप्रिशन चार्ज हुए इसको हमें एसेट के टाइम यहा दखना है आट सिट आ जाओ हर एक चीज को अनलाइस करेंगे देखें क्या हो रहा है share capital 17 लेक्स से 20 लेक्स हो रही मतला हमने फ्रेस इशु किया होगा अब share capital इशु किया तो पैसा कहा आएगा financing में आएगा क्या लिखूंगा यहां पर में plus proceeds proceeds from issue of shares कितना 20 लेक्स हो गया sir 17 लेक्स थी आपकी तो 3 लाग रुपे यहां से आपके पास आया होगा next item चलते हैं यह share capital के बाद है आपके पास reserves and surplus 4 लेक्स से 3 लेक्स हो रहे हैं लिखा हुए statement of profit loss मतलब 3-4 करूँगा during the year में क्या हुआ है loss incur किया है तो कहां जाएगा operating में जाएगा sir क्या होगा net loss as per statement of profit and loss कितने रुपे का loss है sir एक लाख रुपे तो negative figure लिख दो एक लाख रुपे का negative figure लिख दिया next दो item deal कर लिया तीसरा item क्या है non current liabilities में long term borrowings दो लाख से तीन लाख हो रहे हैं मतलब एक लाख रुपे की borrowings भी लिए अब borrowing कहां किसका पार्ट है financing का पार्ट है तो financing जाकर प्लस कर देता हूं increase in long term borrowings एक लाख रुपे से borrowings बढ़ गए चलो यह भी सही तीन item हो गए चौथा current liabilities है और current liabilities में trade paywall trade paywall 25 से 50 हो रहा है याने की increase in current liabilities जब current liabilities increase होती है it is considered as inflow of cash liabilities बढ़ रहा ही मतला हमारे कहां प्लस करना है इधर वार्किंग क्याप्टल चेंग तो प्लस इंक्रीज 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 इन ट्रेड पेवल कितने से बढ़ गए ट्रेड पेवल आपके 25,000 रुपीज से ट्रेड पेवल बढ़ गए चलो यह भी सही सर चार आइटम थे इस पेज पे चारो आइटम मैंने कर दिए अब मैं मूब कर रहा हूं next पेज की तरफ जहां पर मेरे पास हैं एसेट्स और टेंजीवल एसेट्स नो लाख से आट लाख हो रही है एडिसन इंफरमिशन ने की एक लाख का डैप्रीशेशन लगा है मतलब डिफरेंस से डैप्रीशेशन ना तो कोई एसेट पर्चेस किया है ना कोई सेल किया है तो डैप्रीशेशन कहा जाएगा इधर जाएगा सर एड हो जाएगा नौन ऑपरेटिंग नौन कैस आइटम में डैप्रीशेशन डैप्रीशेशन डूरिंग यर क्या हो जाएगा वन लाख रुपीज एड हो जाएगा चलो सर ये भी ठीक depreciation इधर भी टिक लगा दो इधर भी टिक लगा दो अब क्या है? Intangival assets 2,5,00,00 हो रही है यानि कि आपने Intangival assets को purchase किया है और ये जाएगा investing में क्या जाएगा investing minus purchase of Intangival assets 3,00,00,00 रुपए से आपने Intangival assets को purchase किया है चलो सर इस पर भी टिक लगा दो अब आपके पास है non current investments 4,00,00 के थे 3,00,00 के बच रहे हैं कोई additional information है नहीं In the absence of information we assume कि हमने investment जो है वो sale किये हैं हमने investment क्या किये हैं वहिया sale किये है चार लाख से तीन लाख एक लाख रुपए के investment sale किये हैं तो पैसा आएगा sale of non current sale of non current investment एक लाग प्लस हो जाएगा ठीक चल ये भी कर दिया आपने अब आते हैं current assets inventories 5,00,00 की थी और 4,00,00 की हो गई यानि की पैसा आया होगा माल बेचा है ना तो कहा जाएगा सरी ये जाएगा इधर decrease in inventory कितने से 1,00,00 रुपीज से next item trade receivables बढ़ रहे हैं मतलब यहाँ पैसा गया होगा तना 25,000 रुपीज़ minus कर दीज़े increase in TR increase in TR 25,000 रुपीज़ मेरी खाल से last item तो इसलिए मेरी line चली गई अब देखो इधर cash in cash equivalent में difference कितने का 3,00,00,00 का मेरा काम हो गया है बस अब मैं सब को total करता हूँ यह 3,00,00,00 रुपीज़ अगर आते हैं तो मेरा answer ब्लुकुर सही हो जाएगा चालो तो यह आगा मेरा net profit before working capital changes प्लस कर दीजिए अरे जिरो आगया यह बाहर आएगा कितना वन लाइक रुपीज यह आगया cash generated cash generated from operating activity कितना वन लाइक रुपीज आजाओ इधर इधर क्या हो रहा है cash used cash used in इन्वेस्टिंग एक्टिविटी दो लाइक रुपीज इधर क्या रहा है cash generated cash generated इसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको a plus b plus c तो a क्या था प्लस था b क्या था निगेटिब टू लाइक रुपीज था और c क्या है positive 4 लाइक रुपए जब इनको प्लस करोगे तो नेट में कितना कि आपने तीन लाइक रुपए नेट cash generated है इसमें प्लस कर दो opening balance of cash and cash equivalent कितना opening gas 2 लाइक तो क्या मेरा closing balance of cash and cash equivalent है लिए हो जाएगा पांच लाइक रुपए हो गया sir closing balance of cancer cash equivalent टैली हो गया answer done screenshot capture जरूर कर लीजिए आप यहां से start करेंगे screenshot capture करेंगे जल्दी से अब इसका करेंगे and now this is done this is how now we have completed previous year question paper of 2023 previous year question paper था यह जिसको हमने complete कर लिया है करना ना भूलें इसके अलाबा magnet वेंस पे आपको मिलता है नेक्स्ट वीडियो में जब तक के लिए रखी अपना बहुत सारा ख्याल स्वस्त रहिए मस्त रहिए और अपनी पढ़ाई को इंज्राय करना ना बूलें देखने के लिए तैंक यू सो मच गाईस